Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. I am Doctor Geetendra Singh. हम पढ़ रहे हैं बेटा Biotechnology, और Biotechnology में चैप्टर 1 जो प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस था उसको हमने ऑलरेडी कवर किया। एक एक लाइन एनसीईआरटी का हमने बड़े ध्यान से पढ़ा, समझा हमने, between the lines of NCERT, beyond the NCERT, जो एग्जाम के लिए जरूरी था वो सब कुछ कवर किया हमने। ठीक है, अभी हम सेकंड चैप्टर में जहां पर हम Biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन पर हम बात कर रहे हैं, तो वहां पर आज हम जो है वो दो छोटे लेक्चर देखेंगे हमके। आज जो आपको टास्क असाइन है उसमें आपके दो पार्ट है उसमें, तो पहला पार्ट कवर करेंगे, फिर मैं आपसे बात करूंगा, फिर हम सेकंड पार्ट को भी बेटा कवर करेंगे। ठीक है, तो आज का लेक्चर जो है वो ज्यादा लंबा नहीं है हालांकि, क्योंकि दोनों पार्ट छोटे-छोटे पार्ट है, दोनों को हमने क्लब कर दिया है ताकि आप एक साथ जो है उनको देख सकें। ठीक है, तो आज का जो, अ, पहला जो भाग पार्ट 1 जो होगा, जो लेक्चर 12 है, वो होगा कि Biotechnology का Medical field में क्या इस्तेमाल है और Humulin का प्रोडक्शन कैसे होता है, बाकी दूसरे मेडिकल प्रोडक्ट जो है वो कैसे बनते हैं with the help of Biotechnology, उसको हम देखेंगे। ठीक है, फिर जो स्पा-, जो ब्रेक के बाद, बाद मतलब मैं बीच में आपसे बात करूंगा, उसके बाद फिर लेक्चर नंबर 13 चालू होगा जिसमें हम बात करेंगे कि सीवियर कंबाइंड इम्यूनो Deficiency क्या होता है, ADA Deficiency क्या होता है, Gene therapy क्या होता है, Retrovirus का हम Vector के रूप में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो आज फिर हम बात देखेंगे कि कैसे Biotechnology की हेल्प से हम जीन की मरम्मत कर सकते हैं, मतलब जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है वो जेनेटिक डिजीज का क्या एक, अ, तरीका हो सकता है, सॉल्यूशन हो सकता है कि हम अनुवांशिक रोगों को जो है वो ठीक कर सके, इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉलिज्म को हम जो है वो हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सके। क्या ये संभव है, हम इस पर बात करेंगे। ठीक है, चलिए, तो मतलब आज के दोनों पार्ट जो है बड़े इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, बहुत कुछ हमको सीखने मिलेगा, बहुत कुछ जानने मिलेगा बेटा, है ना। मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि जब भी कोई चैप्टर को हम पढ़ते हैं बेटा, तो हमको उस चैप्टर में को फील करना चाहिए। ठीक है, we should involve in that chapter कि हमको हर चीज, हर हिस्सा उसका रटना नहीं है हमको, ठीक है? हमको ये भी नहीं सोचना है कि एग्जाम के लिए पढ़ना है, हमको ये सोचना है कि इस चैप्टर को हम समझ रहे हैं बस के, ठीक है, क्योंकि हम साइंस क्यों लिए, समझने के लिए। विज्ञान आपके सोच का विकास करता है, तो आपको वही सोचना है। ठीक है, चलिए, तो आज के लेक्चर के पहले जो हम क्वेश्चन देखेंगे वो उनको पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम असाइन टास्क वाले लेक्चर को देखेंगे। तो चलिए मैं क्वेश्चन बोलता जाऊंगा बेटा, स्क्रीन पर आपको क्वेश्चन दिखते रहेंगे, तो पहले आप आंसर कीजिएगा, मैं 2-3 सेकंड रुकूंगा, फिर मैं आप, आप मैं जो है वो आ, आपको सही आंसर बताऊंगा। ठीक है, देखता हूं आप कितने क्वेश्चन सही करते हैं, बताइएगा जरूर कमेंट में। पहला क्वेश्चन है आपका, BT toxin gene is clone from. BT toxin gene को किससे क्लोन किया जाता है? ऑप्शन ए है बैक्टीरिया, ऑप्शन बी है वायरस, ऑप्शन सी है प्लांट, ऑप्शन डी है फंजाई। बताइए क्या आंसर है इसका बेटा, क्या आंसर है इसका? बिल्कुल सही, इसका आंसर है बैक्टीरिया। बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया से हम जो है वो बीटी टॉक्सिन जीन को निकालते हैं, जिनको हम बोलते हैं क्राइजीन, सी आर वाई क्राइजीन बोलते हैं इनको, ठीक है, क्राइजीन कहते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो गया ए।
क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने स्क्रीन पर है, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा। Which one of the following statement is wrong in relation to transgenic BT cotton plant? Transgenic BT cotton plant के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? कई बार एग्जाम में हम गलती करते हैं कि हम रॉन्ग वर्ड को नहीं पढ़ते हैं, तो इसलिए बेटा जब भी आपको ये रॉन्ग वर्ड दिखाई पड़े इसको मार्क कर लेना इस वर्कआउट के, तो इसको दिमाग में डाल लेना इसको कि रॉन्ग वर्ड जो है उसको मार्क करना ताकि हम गलती ना करें स्टेटमेंट पढ़ने में। नहीं तो क्या होता है, हम पहले स्टेटमेंट पढ़ेंगे सही मिलेगा और वही टिक मार देंगे, गलती हो जाएगा, ठीक है। तो हमको ऐसे नंबर नहीं खोना, सिली मिस्टेक को मिनिमाइज करना है। अब ऑप्शन देखिए आपके सामने ऑप्शन ए है crop yield loss due to attack by Bacillus thuringiensis bacteria is reduced के फसल का जो नुकसान बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया के अटैक करने पर होता है वो कम हो जाता है। ऑप्शन बी है crop yield loss due to attack by lepidopteran insect pest is reduced. Lepidopteran insect pest से होने वाला फसलों पर जो संक्रमण होता है वो कम हो जाता है, तो उससे फसल का उत्पादन बढ़ जाता है, कम हो जाता है, अटैक कम हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी है the use of chemical insecticide in the cotton field is minimise. कपास के, के फील्ड में, कपास के खेत में जो केमिकल्स इंसेक्टिसाइड है उनका उपयोग जो है वो कम हो जाता है। ऑप्शन डी है better quality cotton is produce, बेहतर गुणवत्ता का कॉटन उत्पन्न होता है। अब बताइए आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको बताना है गलत स्टेटमेंट कौन सा है इसमें से, ठीक है। देखिए सिंपल सी बात है बेटा कि स्टेटमेंट बी क्या बोलता है आपसे, crop yield loss due to attack by lepidopteran insect pest is reduced. बिल्कुल सही बात है, जो कॉटन वॉलवर्म होता है वो लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट होता है जो उस कॉटन के अंदर जाके छेद करता है, कॉटन को डैमेज करता है, तो ये अटैक जो है वो इसका, इसका अटैक कम हो जाता है, ठीक है, तो कपास को लॉस नहीं होता उससे। फिर द यूज ऑफ केमिकल, अब देखो चूंकि हमने कॉटन के अंदर ही जीन डाल दिया, उसके अंदर ही प्रोटीन बनता है और वो खुद इंसेक्ट से लड़ लेता है, तो बाहर से केमिकल इंसेक्टिसाइड हमको छिड़कने नहीं होते, ये भी सही है। Better quality cotton is produce, जब कॉटन का डैमेज नहीं होगा तो बेटर क्वालिटी कॉटन प्रोड्यूस होगा, ये भी सही है। अब पहला ऑप्शन क्यों गलत है, क्योंकि इसमें लिखा है crop yield loss due to attack by Bacillus thuringiensis bacteria is reduced के बेसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया के अटैक करने पर जो फसल का नुकसान होता है वो कम होता है। अरे भाई ये फसल के नुकसान को कम कर रहा है, बचा रहा है, नुकसान नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन ए इसका गलत है, रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, अगेन आपके सामने फिर से स्टेटमेंट दिखाई पड़ रहे हैं बेटा, आपको चुनना सही है स्टेटमेंट के, देखते हैं क्या लिखा है इसमें। Which of the following is are is और are the characteristic of BT cotton, कौन से बीटी कॉटन की विशेषताएं हैं या गुणधर्म है के। तो अब आपके सामने स्टेटमेंट देखें वन टू थ्री फोर, और ऐसे क्वेश्चन वास्तव में चार क्वेश्चन के बराबर होते हैं, इसलिए बड़े ध्यान से इनको सॉल्व करना है, गलती नहीं करना बेटा, ठीक है। देखो अब पहला, आप एक एक स्टेटमेंट पढ़ते जाएं, आप सही है और गलत मेरे साथ में बताते जाइएगा, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है increase efficiency of mineral uses, क्या बीटी कॉटन जो है वो मिनरल के यूज करने की इफिशियंसी उसकी बढ़ जाती है? क्या ऐसा कभी मैंने बताया आपसे कि बीटी कॉटन जो है वो अधिक न्यूट्रिएंट को लेगा, बीटी कॉटन अधिक इफिशिएंटली न्यूट्रिएंट को ले पाएगा, क्या ऐसा बोला हमने? नहीं। बीटी कॉटन का संबंध है इंसेक्ट रेजिस्टेंस से, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया इसका गलत, जो एप्लीकेबल नहीं है। मतलब जिस जिस ऑप्शन में फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखा है वो तो कैंसिल, मतलब ऑप्शन डी तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता है, ठीक है।
अब, अब देखते हैं हम सेकंड वाला चुनते हैं। हमके सेकंड वाले में क्या लिखा है, form protein crystal which kill coleopteran only. ये प्रोटीन क्रिस्टल बनाते हैं जो केवल कोलियोप्टेरन को नष्ट करते हैं। नहीं, ये कोलियोप्टेरन इंसेक्ट पर भी काम करते हैं, ये लेपिडोप्टेरन इंसेक्ट पर भी काम करते हैं, क्या, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों स्टेटमेंट इसके गलत हैं, ठीक है। मतलब जिन स्टेटमेंट में फर्स्ट और आप देखो सेकंड तो किसी चारों ऑप्शन में कहीं है ही नहीं है। फिर थर्ड है रेजिस्टेंस टू वॉलवर्म, बिल्कुल सही बात है। बीटी कॉटन का पर्पस था कि कॉटन वॉलवर्म इंसेक्ट से उसको रेजिस्टेंस बनाना, तो ये सही स्टेटमेंट है। तो थर्ड इज राइट स्टेटमेंट। अब फोर्थ देखते हैं, incorporated BT toxin is coded by the gene cry. Gene cry crystal protein को कोड करता है और वही बीटी टॉक्सिन होता है, तो स्टेटमेंट नंबर फोर भी सही है। तो आंसर क्या आया इसका, क्या आंसर आया इसका बताओ? इसका आंसर आया B, third and fourth statement are correct के, तो ये दोनों बीटी कॉटन की कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, तो आंसर इसका आया बी। तो ऐसे क्वेश्चन को बड़े ध्यान से बेटा हमको सॉल्व करना है, ठीक है। Question number four, identify the incorrect statement regarding the BT cotton. Again याद रखना, भूलना नहीं, इनकरेक्ट वर्ड को फोकस करना है हमको, कहते हैं गलत कथन बताना है हमको, तो हमको बीटी कॉटन के लिए बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट को बताना है। तो ऑप्शन ए है इसमें, dried spore of Bacillus thuringiensis are spread on its vulnerable leaves के, इसकी जो, जो सबसे अधिक संक्रमण होने वाली पत्तियां होती हैं, जो, जो सेंसिटिव लीफ होती हैं, वल्नरेबल लीफ होती हैं, उसके ऊपर हम बेसिलस थुरिंजिएंसिस के ड्राइड स्पोर को स्प्रे करते हैं। ऑप्शन बी है it releases toxin that causes swelling in the gut of the insect that ingest its leaf. जो भी इंसेक्ट इसकी लीफ को खाता है उसकी, उसकी इंटेस्टाइन में, गट में जो है वो एक टॉक्सिन रिलीज होता है जो उसकी इंटेस्टाइन को फुला देता है, ठीक है, ये लिखा है। ऑप्शन सी है it's it is it is a transgenic plant, ये एक ट्रांसजेनिक प्लांट है। ऑप्शन डी है it can produce toxin due to gene introduce by in it by transgenesis. Transgenesis का मतलब होता है एक दूसरे ऑर्गेनिज्म के जीन को किसी और में इंट्रोड्यूस कर देना, तो ट्रांसजेनेसिस के कारण हमने जो इसमें जीन इंट्रोड्यूस किया उससे ये टॉक्सिन को प्रोड्यूस करता है। अब बताइए चार स्टेटमेंट आपके सामने कौन सा गलत है इसमें के? देखो बेटा, बीटी कॉटन में हमने ऑलरेडी क्रिस्टल प्रोटीन के जीन क्राई जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया है। अब जब हम ऑलरेडी जीन इंट्रोड्यूस कर दिए हैं तो क्या बाहर से स्पोर छिड़कने की जरूरत है हमको? नहीं है। के मतलब यह है कि जो है ये बिल्कुल सही बात है कि बीटी कॉटन एक ट्रांसजेनिक प्लांट है। ट्रांसजेनिक प्लांट को बनाने के लिए हम ट्रांसजेनेसिस का इस्तेमाल करते हैं। क्राई जीन को उसके अंदर हमने इंट्रोड्यूस कर दिया है के, और इस जीन से क्या हो रहा है, टॉक्सिन प्रोटीन बन रहा है। जो इंसेक्ट उसकी पत्तियों को खाएगा तो उसकी मिड गट में जो है वो, वो प्रोटॉक्सिन एक्टिवेट हो जाएगा और छेद कर देगा और वो इंसेक्ट मर जाएगा, उसकी इंटेस्टाइन में छेद कर देगा बीच वाले से मिड गट में के। और ये प्रोटॉक्सिन एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट होता है एल्कलाइन पीएच में, ये बताया था मैंने आपको। तो B C D correct statement है। पहला स्टेटमेंट इसका इनकरेक्ट है जिसमें लिखा है ड्राइड स्पोर को छिड़केंगे, नहीं, जरूरत ही नहीं है उसकी।
क्वेश्चन नंबर 5, अब देखो बेटा ये मैं सारे क्वेश्चन वो पॉसिबल क्वेश्चन बीटी टॉक्सिन के, बीटी, अ, कॉटन के ऊपर जितने पॉसिबल क्वेश्चन वो आपको बता रहा हूं मैं, और ये एक, आप देख लेना एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इन्हीं क्वेश्चन में से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। नो क्वेश्चन नंबर 5 है, in BT cotton the BT toxin present in plant tissue as protoxin is converted into active toxin due to. अब देखो बीटी कॉटन में बीटी टॉक्सिन जो प्लांट टिश्यू में प्रोटॉक्सिन के रूप में होता है वो एक्टिव टॉक्सिन में कैसे कन्वर्ट होता है, ठीक है। अब ऑप्शन ए देखिए, acidic pH in the insect gut, कीट के आंत में एसिडिक पीएच, उससे नहीं, ये भी गलत है के किससे होता है बेटा वो एल्कलाइन पीएच से होता है। फिर action of gut micro organism, कोई रोल नहीं है उनका इसमें। ऑप्शन सी है presence of conversion factor in insect gut, कोई कन्वर्जन फैक्टर नहीं चाहिए इसको, इसको क्या चाहिए, एल्कलाइन पीएच चाहिए और वो प्रोटॉक्सिन एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आंसर इसका आ गया है डेल्टा डी। कई बार बताया मैंने आपको बेटा, ठीक है ना। फिर देखो, अब देखो ये सारे क्वेश्चन एग्जाम के क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 6 है, ए प्रोटॉक्सिन इज, एक प्रोटॉक्सिन है, ऑप्शन है प्रीमिटिव टॉक्सिन, प्राचीनतम टॉक्सिन। ऑप्शन बी है डीनेचर्ड टॉक्सिन, जो काम नहीं करना, डीनेचर्ड टॉक्सिन है, नष्ट हुआ टॉक्सिन के। ऑप्शन सी है toxin produce by protozoa, protozoa से उत्पन्न होने वाला टॉक्सिन। और ऑप्शन डी है इनएक्टिव टॉक्सिन। एक्चुअली प्रोटॉक्सिन क्या होता है, इनएक्टिव टॉक्सिन होता है, जब एल्कलाइन पीएच में आएगा तो ये एक्टिव टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ गया, आ गया है बेटा, क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर आ गया है डेल्टा डी, है ना। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं हम, है ना। मजा आ रहा है ना बेटा सॉल्व करने में, और बताना जरूर मेरे को कि आपने कितने सही किया आपने, ईमानदारी। देखो देखो हम अब, अब कई लोग क्या करते हैं कि गलत फिगर बोलते हैं, तो उसका कोई फायदा नहीं ना बेटा, है ना। हम अपने से, क्योंकि हमारा तो एनालिसिस जो है मेन एग्जाम के अंदर होगा, है ना, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 7 है, how does the activated BT toxin kill the insect के जो सक्रिय बीटी टॉक्सिन है वो इंसेक्ट को कैसे मारता है। ऑप्शन ए है the BT toxin kill by inactivating the cellular enzyme essential for the life processes. BT toxin insect को मारने के लिए जो जीवन प्रक्रियाओं के लिए जरूरी कोशिकीय एंजाइम होते हैं उनको इनएक्टिवेट कर देता है। ऑप्शन बी है BT toxin kill by binding to the epithelial cell present in the midgut which create pore that causes cell swelling and lysis. के बीटी टॉक्सिन मध्य आंत में मिडगट में जो एपिथेलियल कोशिकाएं होती हैं उनसे जुड़ जाता है और वहां पे छेद कर देता है, जिससे कोशिकाओं में स्वेलिंग होती है और वो कोशिकाएं मर जाती हैं, ठीक है। ऑप्शन सी है BT toxin kill by disrupting cell cycle, BT toxin cell cycle को डिसरप्ट करता है, नष्ट सेल साइकिल को रोक देता है। ऑप्शन डी है BT toxin kill by disrupting the cellular respiratory machinery, respiration machinery, BT toxin कोशिकीय श्वसन तंत्र की मशीनरी को रोक देता है। क्या आंसर है बताओ? कई बार बताया मैंने कि बीटी टॉक्सिन क्या करता है, मिड गट की एपिथेलियल सेल से जाकर अटैच होगा, वहां पे एल्कलाइन पीएच में एक्टिवेट हो, हो चुका होगा, मिड गट में वहां पर सेल को स्वेलिंग करेगा, सेल को डिस्ट्रॉय करेगा और वहां पे पोर कर देगा और इंसेक्ट जब फूड नहीं, फिर इंसेक्ट फूड का इंटेक नहीं कर पाएगा और वो उससे मर जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन इसका आंसर है 7 का बी। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने स्क्रीन पर है, क्राइजिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम। अब देखो सिंपल क्वेश्चन है, क्राइजिन किससे प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन ए है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस, ऑप्शन बी है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ऑप्शन सी है Rhizobium leguminosarum, option D है राइजोबियम फेशियोली। क्या आंसर इसका बेटा? Bacillus thuringiensis. Question number 9, cry first endotoxin obtained from Bacillus thuringiensis are effective against. Cry first endotoxin जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस से प्राप्त किए जाते हैं किसके विरुद्ध प्रभावी होते हैं? ऑप्शन ए है निमेटोडा, ऑप्शन बी है बॉलवर्म, ऑप्शन सी है मॉस्किटो, ऑप्शन डी है फ्लाइज। किसके लिए होते हैं? कॉटन बॉलवर्म के लिए होते हैं। तो आंसर इसका क्या आ गया? बीटा बी आंसर आ गया। अब क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर आपको बताना है, क्या आंसर है? देखिए स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 10 है, toxins produced by cry first B A B and cry second A B control. Way toxin जो क्राई फर्स्ट ए बी और क्राई सेकंड ए बी द्वारा बनाए जाते हैं वे इसका नियंत्रण करते हैं। ऑप्शन ए है cotton bollworm and corn borer respectively, cotton bollworm और कॉर्न बोरर रिस्पेक्टिवली, ठीक है ना, क्रम से बताना है आपको। ऑप्शन बी है protoxin and cotton bollworm respectively, protoxin और कॉटन बॉलवर्म। ऑप्शन सी है corn borer and cotton bollworm respectively, corn borer और कॉटन बॉलवर्म। ऑप्शन डी है protoxin and corn borer respectively, क्रमशः प्रोटॉक्सिन एंड कॉर्न बोरर। बताइए आंसर क्या है? पहले आप आंसर बताएंगे, पहले आप आंसर बताएंगे, लास्ट क्वेश्चन है ये। क्या आंसर है बेटा इसका? बिल्कुल सही आंसर है। देखो आप, आपने यदि गलती भी किया ना कोई बात नहीं बेटा, इस क्वेश्चन एक कठिन क्वेश्चन में से एक है और ये ऑलरेडी AIPMT का आया हुआ क्वेश्चन है और हमको इसका आंसर याद रहना चाहिए। ठीक है, तो cry first AB corn borer के लिए टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है and cry first AB corn borer के लिए टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है और क्राई सेकंड एबी जो है कॉटन बॉलवर्म के लिए करता है बेटा। ठीक है, इसको लिख लेना, याद कर लेना, दीवार में जगा लेना इसको बेटा, भूलना नहीं इसको। Cry first AB corn borer, cry second AB cotton bollworm. ठीक है, चलिए तो ये तो हुए आज के हमारे 10 क्वेश्चंस। तो अब ये काम करते हैं, पहले हम जो है वो, आ, पार्ट फर्स्ट देखते हैं, इसमें हम बात करेंगे किसके बारे में बेटा, कि बायोटेक इन medical field के ऊपर। तो चलिए लेक्चर सुनते हैं, उसके बाद मैं आपसे बात करूंगा, फिर हम नेक्स्ट पार्ट को असाइन करेंगे, उससे देखेंगे हम। ठीक है, चलिए। Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. I am doctor Geetendra Singh. हम पढ़ रहे हैं Biotechnology और Biotechnology में ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि एग्रीकल्चर में हम Biotechnology का कैसे उपयोग करते हैं, क्या होता है ट्रांसजेनिक क्रॉप का प्रोडक्शन किस प्रकार से करते हैं, क्या मतलब होता है जीएमओ क्रॉप का, आरएनए इंटरफेरेंस का हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, कैसे हम इंसेक्टिसाइड जो है वो ऐसे प्लांट को तैयार करते हैं जिनको इंसेक्टिसाइड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बीटी कॉटन के बारे में हमने देखा कि हमने एक एक प्रोसेस को बड़े ध्यान से समझा हमने कि किस प्रकार से जो है ट्रांसजेनिक क्रॉप जो है वो हमारे ऊपर कई सारे जो है वो इकोनॉमिक बर्डन को कम कर सकती है, हमारे को जो है वो कई सारे हमारे इन्वायरमेंट को वो सेव करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। पिछली क्लास में हमने आरएनए इंटरफेरेंस के एक बड़े टेक्निकल एस्पेक्ट को देखा था और हमने कहा था कैसे जो है वो डाइसर काम करता है, कैसे आरआईएससी, हमने कहा था आपसे किस प्रकार से आरआईएससी काम करता है, आरएनए इंड्यूस साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स काम करता है। तो हमने जो है टेक्निकल एस्पेक्ट को एनसीईआरटी के बाहर जाकर भी समझने की कोशिश की थी। ठीक है, और हमने देखा था कैसे निमेटोडा जो है वो क्रॉप को जो डैमेज कर रहे थे उनकी संख्या को हमने कंट्रोल कर दिया और अपनी क्रॉप को निमेटोडा के इन्फेक्शन से सेव कर लिया। तो Biotechnology जो है वो बेसिकली एक अमेजिंग रोल प्ले करता है, जो हमें जो है वो कई सारे ऐसे कैरेक्टर, ऐसे, ऐसे प्रकृति में ऐसे कैरेक्टर जो नेचुरली प्रेजेंट नहीं थे उनको हम Biotechnology की हेल्प से जो है वो क्रॉप के अंदर इंट्रोड्यूस कर पा रहे थे, ठीक है ना। चलिए, तो हम जो है वो पिछली क्लास में देखे थे आरएनए इंटरफेरेंस, ठीक है, और हमने इस प्रोसेस को बड़े ध्यान से देखा था बेटा। तो कुछ बच्चों को लगा कि आरएनए इंटरफेरेंस बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो बेटा कॉम्प्लिकेटेड कुछ भी नहीं है, इतना है बस कि आपकी हम सब, सब यूकैरियोटिक सेल के अंदर एक व्यवस्था होती है कि कोई भी डबल स्ट्रैंड आरएनए बनेगा तो उसको सेल काट देती है, वो एबनॉर्मल कंसीडर करती है, ठीक है। उसके लिए डाइसर जैसे एंजाइम की व्यवस्था होती है, डाइसर होता है, अर्गोनॉट होता है, आरआईएससी होता है, तो there is a complex of enzyme जो प्रेजेंट होता है डबल स्ट्रैंड आरएनए को काटने के लिए, ठीक है। तो आपने कुछ नहीं किया, आपने कोई ऐसा मैकेनिज्म इस्तेमाल किया जिससे कि जो है वो जो भी इन्फेक्शियस एजेंट है उसके अंदर डबल स्ट्रैंड आरएनए को उसका एमआरएनए डबल स्ट्रैंड आरएनए में कन्वर्ट हो जाए और आप उसके एमआरएनए को काट दें। जब आप एमआरएनए को काट देंगे तो जीन अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा और वो पैरासाइट मर जाएगा। यही किया था ना आपने, ठीक है। चलिए, और ये हम देखे थे एक एनिमेशन कि डाइसर कैसे डबल स्ट्रैंड आरएनए को जो है वो काट देता है और कई सारे स्मॉल फ्रेगमेंट में आता है। तो वहां पर जो है मैंने आपको दो टर्म इस्तेमाल किए थे, आप मुझे बतलाएंगे इनके फुल फॉर्म के। What is the meaning of S I R N A, ये क्या होता है, इसका फुल फॉर्म बताइए, और एम आई आर एन ए क्या होता है, ठीक है। आप मुझे इन दोनों के बारे में कमेंट बॉक्स में लिख भेजेंगे हम, ठीक है, ठीक। फिर मैंने आपसे कहा आर एन ए आई वर्ड का मतलब क्या होता है, what is the meaning of R N A I, what is the meaning of S I R N A and what is the meaning of M I R N A, ठीक है। चलिए, फिर आज हम बात करेंगे बेटा बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन मेडिसिन के। आज हम बात करेंगे कि हमारे चिकित्सा जगत में मेडिसिन के फील्ड में जो है वो Biotechnology क्या रोल प्ले करता है, क्या वाकई में हमें कुछ ऐसा एडवांटेज मिलता है कि हम ह्यूमंस की कई सारी बीमारियों का इलाज कर सके, वो केमिकल जो हमको जो है वो बेहतर क्वालिटी के नॉन एलर्जिक टाइप के केमिकल चाहिए हो वो क्या हमें मिल पाते हैं Biotechnology से। चलिए हम स्टडी करते देखते हैं इसको। याद रखिएगा बेटा, Biotechnology से बनने वाले जो केमिकल्स हैं they are very very useful in the medical science. उसके पीछे कई सारे कारण हैं के देखो बेटा, एक बड़ा सिंपल सा एग्जांपल ये है कि जब जो है जब जो है Biotechnology की हेल्प से ह्यूमन इंसुलिन का प्रोडक्शन पॉसिबल नहीं था, के कोई टेक्नोलॉजी पता ही नहीं थी इस तरह की कोई टेक्नोलॉजी आ सकती है के। तो पहले क्या था, पहले जो है वो किसी को डायबिटीज यदि हो गया तो उसको आपको इंसुलिन देना पड़ेगा, स्पेशली जो है वो डायबिटीज टाइप टू डायबिटीज की यदि हम बात करें, टाइप टू डायबिटीज हो गया है या टाइप वन डायबिटीज हो गया है के, तो हम क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं कि जो है लेटर फेजेस में टाइप टू डायबिटीज में लेटर फेजेस में आपको इंसुलिन देना पड़ता है और टाइप वन डायबिटीज में आपको शुरू से इंसुलिन की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब इंसुलिन तो एक हार्मोन है और हार्मोन बॉडी में उतना ही बनता है जितनी उसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो किसी व्यक्ति का आप ब्लड लेके दूसरे को चढ़ा देंगे तो उससे काम नहीं बन पाएगा, क्योंकि उसकी उस हार्मोन की सफिशिएंट मात्रा नहीं होगी प्रेजेंट। तो ह्यूमन का आप इंसुलिन निकाल के दूसरे ह्यूमन को दे पाए ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जिस ह्यूमन का आप इंसुलिन निकाल रहे हो उसकी बॉडी में उतना ही इंसुलिन बनेगा जितनी उसको रिक्वायरमेंट होगी, एक्स्ट्रा नहीं होता है वो।
तो अब क्या किया जाए? तो फिर वैज्ञानिक उस समय डॉक्टर्स ने, साइंटिस्ट ने एक तरीका खोजा। उन्होंने कहा कि भाई एक काम करते हैं, हम पॉर्क इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं और बीफ इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं। वाई पॉर्क एंड बीफ? क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंट्रीज में जो है ये ऐसे एनिमल्स थे जिनका मांस खाया जाता था, ठीक है। तो पॉर्क, जैसे पॉर्क इंडस्ट्री एक बड़ी इंडस्ट्री, तो पॉर्क जो है कई कई कंट्रीज में, यूरोपियन कंट्री में पॉर्क खाया जाता है, ठीक है, और कई सारी कंट्रीज में बीफ खाया जाता है। जो अधिकांश जो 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 मिडिल ईस्ट की कंट्री है, कई सारी कंट्रीज में बीफ बीफ का सेवन यूरोप में भी बड़ी मात्रा में होता है, ठीक है। तो अब ऐसे एनिमल्स का पेंक्रियास मिलना आसान था, क्योंकि एनिमल को तो स्लॉटर किया गया है, तो पेंक्रियास से, उसके पेंक्रियास से वो इंसुलिन को ड्रॉ करते थे, ठीक है, और वो इंसुलिन का इस्तेमाल उन्होंने ह्यूमंस के ट्रीटमेंट के लिए किया। हालांकि कुछ केसेज में ट्रीटमेंट सफल रहा, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेज में एलर्जिक रिएक्शन को देखने मिला, ठीक है, तो बहुत अधिक सफल नहीं था वो। यानी जिस कंपनी ने ह्यूमुलिन को लॉन्च किया, Biotechnology वाले इंसुलिन को लॉन्च किया, उसने पहले जो है पॉर्क इंसुलिन और बीफ इंसुलिन का भी इस्तेमाल कर सकी थी। लेकिन बात वही है ना, जब हमारे पास कोई विकल्प ना हो तो हम ऐसे विकल्प का इस्तेमाल करेंगे, भले ही थोड़ा सा एलर्जी का रिएक्शन मिल रहा हो हमें उसका, क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा तरीका जान बचाने का था ही नहीं, ठीक है। तो लेकिन जब से Biotechnology आया है सामने, तब से जो है हम ऐसा इंसुलिन प्रोड्यूस करने लगे जो ऑलमोस्ट ह्यूमन इंसुलिन के समान है, और अब हमें पॉर्क और बीफ इंसुलिन की रिक्वायरमेंट नहीं है। हम इंसुलिन को लेबोरेटरी में बैक्टीरिया की हेल्प से तैयार कर सकते हैं और लोगों को ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है बेटा? अब देखो ये बड़ा जनरल सा क्वेश्चन है, एडवांटेज ये, advantage of biotechnologically produced therapeutic agent के, ऐसे चिकित्सकीय एजेंट, थेरेपेटिक का मतलब है जिनका हम इलाज में इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे थेरेपेटिक एजेंट्स जिनका हम Biotechnology से उत्पादन करते हैं, उनके क्या फायदे हैं? नंबर एक, दे आर हाइपो एलर्जिक, ये बिल्कुल वैसे ही बनते हैं जैसे आपकी ह्यूमन बॉडी के अंदर बनते हैं, तो दे आर हाइपो एलर्जिक, उनसे एलर्जी होने की संभावना ना के बराबर होती है, तो नन और नेग्लिजिबल एलर्जी, ठीक है। हम इनका मास प्रोडक्शन कर सकते हैं। आप सोचिए आप कि यदि आप इंसुलिन निकाल रहे हैं पॉर्क और बीफ से निकालता, मतलब आप सोचिए कि पॉर्क या बीफ से इंसुलिन जाने कितना एनिमल स्लॉटर होंगे तब जाके जो है वो एक आदमी के लिए इंसुलिन निकल पाएगा, ठीक है, ताकि उसको हम रोज शॉट दे सके इंसुलिन का। तो मतलब वो तो बड़ी प्रॉब्लम वाली का बात थी कि वहां पे क्या था, वहां पे प्रोडक्शन वो जो है वो डिपेंड था दूसरे फैक्टर्स पे। यहां पर तो क्या बैक्टीरियल कॉलोनी है, आप कॉलोनी बढ़ाते चले जाइए, बैक प्रोडक्शन बढ़ा लीजिए, तो मास प्रोडक्शन कर पा रहे हैं हम उससे, लिमिटेड स्पेस में कर पा रहे हैं, हमें कोई एनिमल भी स्लॉटर नहीं करना पड़ रहा है, ठीक है। फिर टारगेटेड एंड डिजायरेबल के, और हम जो है वो बिल्कुल वांछित जो जिस तरह का कैरेक्टरिस्टिक चाहिए हमें मॉलिक्यूल में जो है वो, हम इंसुलिन अकेले की बात नहीं कर रहे हैं, growth hormone, there are lots of hormone, कई सारे केमिकल्स ऐसे हैं जिनका उपयोग हम मेडिकल साइंस में इलाज के लिए करते हैं, वो हमको Biotechnology से आज मिल रहे हैं के, और हम जिस तरह का केमिकल चाहते हैं उस तरह केमिकल लेबोरेटरी में तैयार कर सकते हैं with the help of micro organism के, और बिल्कुल वो हमारी बॉडी में के, के केमिकल्स के इतना सिमिलर होता है कि बॉडी हमारी उसको रिएक्ट नहीं करती है, ठीक है, मतलब एलर्जिक रिएक्शन नहीं होता है। अब एनसीईआरटी का ही आंकड़ा है ये कि एट प्रेजेंट लगभग आज वर्तमान में तकरीबन 30 recombinant therapeutics I have been approved for human use world over के, वर्तमान में तकरीबन 30 के आसपास जो है वो ऐसे रिकॉम्बिनेंट केमिकल्स हैं जिनको हमने मेडिकल साइंस में अप्रूव किया है और इनका इस्तेमाल हम जो है वो इलाज के लिए कर सकते हैं। इसमें से 12 केमिकल जो ऐसे हैं, 12 थेरेपेटिक एजेंट्स हैं 12 के आसपास जो इंडिया में अवेलेबल हैं।
रेस्ट ऑफ 18 अवेलेबल क्यों नहीं है? क्योंकि वो क-, काफ़ी कॉस्टली हैं और वो उनको जो है इंडिया में अभी जो है वो अप्रूव्ड नहीं किया गया है। हर कंट्री में जब कोई दवा जाती है तो उसको वहाँ का लोकल बॉडी जो है वो अप्रूव करता है कि दवा यहाँ पर यूज करने लायक है या नहीं है, कॉस्ट क्या है, इसका कॉस्ट बेनिफिट रेशियो क्या है, वो सब देखा जाता है, ठीक है। तो हम उस टेक्निकल डिटेल में नहीं जा रहे हैं, हम इतना जानते हैं कि वर्ल्ड, कि वर्ल्ड ओवर जो है 30 रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक्स ऐसे हैं जिनको अप्रूव कर दिया गया है और 12 उसमें से इंडिया में अवेलेबल है, ठीक है। अब देखिए हम बिल्कुल एनसीईआरटी का पॉइंट वाइज समझते हैं। मैंने पहले भी कहा आपसे कि please we focus on the language of NCERT, NCERT की लैंग्वेज फोकस कीजिए AIIMS के लिए स्पेशली, ठीक है। अच्छी बात यह है कि हर साल गवर्नमेंट एक नया AIIMS खोलती चली जा रही है और इससे AIIMS की सीटें लगातार बढ़ रही हैं, ठीक है। तो आपके पास जो है वो प्लेंटीफुल ऑफ सीट्स है बेटा, NEET के अलावा AIIMS के पास भी, तो इसलिए AIIMS को टारगेट करना है हमको, समझ गए ना कि AIIMS is not impossible, AIIMS is possible, के वो संभव है, ठीक। तो हम ये बात कर रहे हैं बायोटेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशन इन मेडिसिन, सीधा डायरेक्ट पॉइंट देखते हैं। The recombinant DNA technological process have made immense impact on the area of health care by enabling mass production of safe and more effective therapeutic drug. तो मैंने कहा ना बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन कर सकते हैं, एक एडवांटेज ये हो गया। दूसरा ये है मोर इफेक्टिव ड्रग है और सेफ ड्रग है जिनका एलर्जिक रिएक्शन नहीं होता है। Further, the recombinant therapeutic do not induce unwanted immunological responses. तो ये अनवांटेड इम्यूनोलॉजिकल रिस्पॉन्स का मतलब क्या है बेटा? इसका मतलब है एलर्जिक रिस्पॉन्सेज, एलर्जिक रिस्पॉन्सेज, ठीक है ना। In case of similar product isolated from the non human source के, यदि हम नॉन ह्यूमन सोर्स का कोई प्रोडक्ट यूज करेंगे तो उससे बॉडी हमारी उसको फॉरेन प्रोटीन के रूप में पहचानेगी और एलर्जिक रिस्पॉन्स करेगी, ठीक है। फिर 30 रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक्स जो है वो, अ, ह्यूमन यूज के लिए ऑल ओवर वर्ल्ड में अप्रूव किए गए, 12 इंडिया में अवेलेबल है, वही पॉइंट है जो पहले देखा हमने, ठीक है। फिर देखिए अब आप देख रहे हैं, आप इमेज में साफ-साफ आप देख सकते हैं कि आपके सामने इमेज में लिली कंपनी का दो तरह का इंसुलिन दिखाई पड़ रहा है आपको, एक है पॉर्क इंसुलिन, दूसरा है बीफ इंसुलिन के, ठीक है। आप देख रहे हैं ना लिखा purified beef insulin injection, isophane purified pork insulin suspension के। तो पहले के जमाने में जब जो है वो, जब जो है वो, अ, Biotechnology की हेल्प से इंसुलिन का प्रोडक्शन पॉसिबल नहीं था, तब यही इंसुलिन मार्केट में अवेलेबल थे इलाज करने के लिए, ठीक है। Management of adult onset diabetes is possible by taking insulin at regular time interval, uh, intervals. क्या देखिए अब यहां पर हम बिल्कुल सिंपल, सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में बात करते हैं कि टाइप 1 डायबिटीज जो होती है बेसिकली वो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है जिसमें कि पैंक्रियास की सेल की बीटा सेल्स को जो है डिस्ट्रॉय करती है बॉडी, और उस टाइप 1 डायबिटीज में आपको इंसुलिन पर ही पेशेंट को रखना पड़ता है, पूरी जिंदगी इंसुलिन देना पड़ता है। टाइप 2 डायबिटीज जो है उसके दो कारण होते हैं, एक होता है कि बॉडी में इंसुलिन का प्रोडक्शन कम हो गया हो, एब्सोल्यूट जीरो नहीं होता, कम हो गया हो, या दूसरा नंबर पर है कि बॉडी जो है इंसुलिन को रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, बॉडी का जो है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ गया हो, तो वैसी कंडीशन में मोर इंसुलिन की रिक्वायरमेंट होती है इसके। तो हम क्या करते हैं इलाज करने के लिए टाइप 2 डायबिटीज के, टाइप 2 डायबिटीज के कई पेशेंट मेरे पास आते हैं, तो इलाज करने के लिए हम क्या करते हैं, हम जो है वो उनको उस, इस बात का पहले पता लगाते हैं। देर आर फ्यू टेस्ट, कुछ ऐसे टेस्ट हमारे पास अवेलेबल हैं जिनसे हम पता लगाते हैं कि इस पेशेंट को डायबिटीज का कारण जो है वो इंसुलिन का रेजिस्टेंस है या इसका एंडोजेनस इंसुलिन प्रोडक्शन ही कम है, इसकी बॉडी में इंसुलिन ही कम बन रहा है। यदि बॉडी में इंसुलिन कम बन रहा है तो हम ऐसी दवाओं का प्रयोग करते हैं जो बॉडी में इंसुलिन का प्रोडक्शन थोड़ा बढ़ा देती है, या हम क्या करते हैं, हम जो है उसको, उसको बाहर से इंसुलिन देना शुरू कर देते हैं, ठीक है। दूसरा, यदि बॉडी में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन बन रहा है तो हम बॉडी का इंसुलिन रेजिस्टेंस कम करने वाली मेडिसिन को देते हैं। तो डायबिटीज का मतलब ये नहीं है, डायबिटीज का इलाज का मतलब कि पैरासिटामोल किसी एक गोली खिला दी बात खत्म, बुखार चला जाएगा, नहीं। डायबिटीज का ट्रीटमेंट हर व्यक्ति का अलग-अलग होता है, कस्टमाइज ट्रीटमेंट होता है, टेलर मेड ट्रीटमेंट होता है ना। हर व्यक्ति को ध्यान देखकर, उसका वर्क प्रोफाइल देखकर, उसका बॉडी टाइप देखकर फिर दवाओं को डिसाइड करते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए, तो चूंकि क्लास डायबिटीज के ऊपर नहीं है, क्लास Biotechnology के ऊपर है, तो हम उसके ऊपर ही बात करते हैं। तो मैंने आपसे कहा कि देखिए आप क्या लिखा है, what would a diabetic patient do if enough human insulin was not available के। अब सिंपल सी बात है, यदि एक पेशेंट को इंसुलिन की रिक्वायरमेंट और बॉडी में पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन नहीं बन रहा है तो दो ही तरीके हैं, या तो आप उसका बॉडी का इंसुलिन प्रोडक्शन इंड्यूस कर दीजिए, पर हर बार ये सक्सेसफुल तरीका नहीं होता है, ठीक है। देर आर सम मेडिसिन जो कि इंसुलिन प्रोडक्शन को बढ़ा देती है, लेकिन वो टाइप वन डायबिटीज में ठीक से काम नहीं कर पाती, क्योंकि वहां पर बीटा सेल ऑलमोस्ट खत्म हो चुके होते हैं, ठीक है। लेकिन तरीका नंबर दो ये है, सबसे बेस्ट है डायबिटीज का सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट है कि आप इंसुलिन देना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब तो क्या करें, क्या दूसरे एनिमल का इंसुलिन हम दे सकते हैं? नहीं। यदि आप पॉर्क इंसुलिन या बीफ इंसुलिन को आप दे रहे हैं तो देखिए, जब तक ह्यूमन इंसुलिन मार्केट में अवेलेबल नहीं था, Biotechnology के हेल्प से बना हुआ, तब तक तो हमने इनका यूज किया, लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया कि ये क्या प्रॉब्लम करते हैं, ये एलर्जिक रिएक्शन करते हैं, ठीक है, ठीक। तो would the insulin isolate from other animal be just as effective as that secreted by the human body itself and would is not elicited an immune response in the human body? नहीं, ये it is not, not as, not effective, not effective as human insulin, ये ह्यूमन इंसुलिन के समान इफेक्टिव नहीं होता है। दूसरी बात है कि it, it gives the, uh, allergic response के। तो कई लोगों को इतनी सीवियर एलर्जी हो जाया करती थी कि उनको पेशेंट को आईसीयू में एडमिट करना पड़ता था इंसुलिन देने के बाद के, और फिर उसके बाद इंसुलिन देना उसको बंद करना होता था के, क्योंकि बॉडी उस केमिकल को एक्सेप्ट नहीं कर पाई थी। एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन, वो जो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन तो कॉमन चीज है बॉडी के अंदर के, बाहर से कोई प्रोटीन आप डालेंगे ब्लड के अंदर और वो बॉडी के प्रोटीन से मैच नहीं करेगा तो बॉडी उसको फॉरेन एजेंट समझेगी, इन्फेक्शन समझेगी और उसके लिए फाइट करेगी। पढ़ा हुआ है हम लोगों ने इम्यून सिस्टम, ठीक है। अब now imagine if bacterium were available that could make human insulin. अब कल्पना करते हैं कि यदि बैक्टीरिया हमारे लिए ह्यूमन इंसुलिन का प्रोडक्शन करते हैं तो सडनली पूरी प्रोसेस बड़ी सिंपल हो जाती है। हम बड़े पैमाने पर बैक्टीरिया की हेल्प से ह्यूमन इंसुलिन को प्रोड्यूस कर सकते हैं और इन इंसुलिन को हम जो है वो इस इंसुलिन को बिल्कुल एग्जैक्टली है जैसा, क्योंकि हमने क्या किया है, हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है। हमने जो हमारी बॉडी के अंदर इंसुलिन बनाने वाले जीन थे वैसे ही जीन को हमने क्रिएट किया और उसको बैक्टीरिया के अंदर डाल दिया हमने। अब बैक्टीरिया वही इंसुलिन बना रहा है जैसी इंसुलिन आपकी बॉडी के अंदर बनती है। और सिंपल सी बात यह है कि जब वही इंसुलिन बन रही है तो उसका असर भी वैसे ही होगा, और उससे एलर्जिक रिएक्शन भी नहीं होगा। Same type of protein produce कर रहे हैं आप, है ना। भाई प्रोटीन की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है? एमिनो एसिड का सही सीक्वेंस के, यानी हमारे प्रोटीन की यूनिकनेस ये है कि मेरे प्रोटीन के एमिनो एसिड का सीक्वेंस जो है वो एक डिसाइडेड सीक्वेंस है, ठीक है, और वो सीक्वेंस जो है वो ह्यूमन इंसुलिन के लिए हम सब में एक जैसा सीक्वेंस है, एक जैसा सीक्वेंस है, ठीक है। देर आर फ्यू प्रोटीन, कुछ प्रोटीन ऐसे जो मेरी बॉडी में आपकी बॉडी से अलग होंगे, यानी हम आपकी और मेरी सेल के सारे प्रोटीन एक समान नहीं हो सकते हैं, लेकिन कुछ स्पेसिफिक प्रोटीन जैसे मैंने कहा हेक्सोकाइनेस एंजाइम हुआ, इंसुलिन हार्मोन हुआ, ये इसके प्रोटीन कॉमन है, ये मेरी आपकी बॉडी में एक जैसे होंगे क्योंकि इनका कॉमन मैकेनिज्म होता है तो कॉमन टाइप के होते हैं, ठीक है। तो अब दूसरी बात ये, think whether insulin can be orally administered to a diabetic people और नॉट, वाई। के देखिए अभी तक ये जो एनसीईआरटी लिखी गई तब तक जो है हम ऐसा बोलते हैं कि ओरल इंसुलिन जो है वो अवेलेबल नहीं है, क्योंकि ओरल इंसुलिन इसलिए सफिशिएंट इफेक्टिव नहीं होता क्योंकि इंसुलिन एक प्रोटीनस हार्मोन है। आप उसको जब ओरल देंगे तो वो आपके पेट में जाके पच जाएगा, स्टमक उसको डाइजेस्ट कर लेगा, वहां पे प्रोटीन पचाने वाले एंजाइम में आपका वो बगैर एब्जॉर्ब किए प्रोटीन पच जाएगा, पच जाएगा मतलब टूट जाएगा, टूट जाएगा मतलब किसी काम का नहीं बचेगा। तो हम ह्यूमन इंसुलिन को ओरली इसलिए नहीं देते, लेकिन 2019 में जो है वो देर आर फ्यू कंपनीज जो कि ओरल इंसुलिन पे काम कर रहे हैं और मुझे लगता है यहां तक कि 2020 तक जो है ओरल इंसुलिन जो है वो अवेलेबल होगा मार्केट में। अब आप बोलोगे सर कैसे अवेलेबल होगा, प्रोटीन आपने अभी बताया प्रोटीन पच जाएगा, क्योंकि उस इंसुलिन के ऊपर बेटा इस प्रकार की एंटरिक कोटिंग कराई करी जाएगी, उसमें इस तरह की कोटिंग होगी कि वो कोटिंग जो है वो स्टमक से जो उसको सेव करता हुआ इंटेस्टाइन तक लेकर जाएगा और फाइनली जेजुनम में जाकर उसको एब्जॉर्ब करवा देगा एज सच मैक्रोमोलिक्यूल के रूप में। ठीक है, कैसे कराएगा क्या कराएगा ये सब टेक्नोलॉजी अभी तक पेटेंटेड है, बाहर नहीं आई है मार्केट में, लेकिन कई कंपनियां काम कर रही हैं। ये केवल नॉलेज के लिए बता रहा हूं, बाकी हमको याद रखना है एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कि हम ओरल इंसुलिन नहीं ले सकते क्योंकि वो प्रोटीनस होता है और बॉडी उसको डाइजेस्ट कर लेगी। ठीक है, ठीक। अब इंसुलिन किस तरह का हार्मोन है, हमने भी कहा आपसे इंसुलिन जो है प्रोटीन हार्मोन है। आप देख रहे हैं इसमें आपको दिखाई पड़ रहा है चेन ए दिखाई पड़ रही है और चेन बी, चेन ए देख रहे हैं इसमें और चेन बी देख रहे हैं आप इसमें के। आप देख रहे हैं टोटल 51 एमिनो एसिड हमें जो है वो ह्यूमन इंसुलिन के अंदर देखने मिलते हैं। एंड ह्यूमन इंसुलिन जो है वो एक प्रोटीनस हार्मोन है, इसमें दो चेन है, ए चेन और बी चेन है बेटा। तो ए चेन में आप देख रहे हो 21 एमिनो एसिड दिखाई पड़ रहे हैं, बी चेन में हमको 30 एमिनो एसिड यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ठीक है ना, क्लियर। चलिए अब ये क्या है, ये है ह्यूमुलिन किंग। ह्यूमुलिन का मतलब देखिए साफ साफ मैं आपको एक्चुअल बॉक्स दिखा रहा हूं इसका कि किस तरह की मार्केट में इंसुलिन जो है वो अवेलेबल होता है। ठीक है, आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ह्यूमन इंसुलिन लिली कंपनी का है, 100 यूनिट पर एमएल के। आप देख रहे हैं, पढ़िए ध्यान से, human insulin recombinant DNA origin, क्या लिखा है देखिए, recombinant DNA origin isophane suspension, ठीक है, तो ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बनता है। ठीक है, और यदि हम देखें आज को तो हम इतना कहते हैं कि ये जो है ये ये जो है वो एक तरह का रिवॉल्यूशन है।
तो ये एक तरह का रिवॉल्यूशन बोल रहे हैं हम बेटा इसको, ठीक है। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट बात एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कि अब जो है वो कई बार हम सोचते हैं कि किसी व्यक्ति को डायबिटीज का कोई पेशेंट होता है, उसके दिमाग में एक सबसे बड़ा डर होता है। डर ये रहता है कि यार यदि मुझे डायबिटीज हो गया और डॉक्टर ने लिख दिया इंसुलिन, तो इंसुलिन का मतलब रोज इंजेक्शन, इंजेक्शन लेना पड़ेगा, और इंजेक्शन से सब लोग डरते हैं, ठीक है। तो आज मार्केट में जो आप देखेंगे कि मैं आपको दिखाता हूं कि देखिए ये है इंसुलिन पेन, ठीक है, ये इंसुलिन है। हम लोग जो इंसुलिन यूज करते हैं वो इंसुलिन पेन ये है, ये बेसिकली, इंसुलिन पेन है, हम देख रहे हैं। तो देखिए इस पर, अ, देखिए इसका सुई पता नहीं आपको कैमरे में साफ दिखाई पड़ रहा है, बिल्कुल बारीक, एकदम बारीक सुई है, इतना बारीक सुई है कि जब, जब ये, जब ये प्रिक होता है तो मामूली सा दर्द होता है, मामूली दर्द। देखिए प्रिक होगा तो पेन तो होगा, पर ये पेन नॉर्मल इंजेक्शन की तुलना में काफी कम होता है। ऐसा लगता है मॉस्किटो बाइट, मच्छर काटने में जितना दर्द होता है उतना दर्द इसमें हमको देखने मिलता है। और इसमें आप बाकायदा डोज को मेजर कर सकते हैं। तो ये इस तरह के इंसुलिन पेन हम यूज करते हैं, अलग अलग कंपनी के अलग अलग। जैसे हम देख रहे हैं ये, अ, लिली कंपनी जो है उसका हम देख रहे हैं, इसका पेन, इसका जो है वो, अ, पेन देख रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है। देखिए आप ना अलग अलग कंपनी के ये पेन होते हैं, ठीक। दिस इज आल्सो बायोकॉन का इंसुलिन पेन। हर कंपनी अपना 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 अलग तरह का पेन जो है वो लॉन्च करती है कि आप सुई देख सकते हैं, इसकी बिल्कुल बारीक सुई है इसकी, ठीक है। देखिए तो ये जो है एक्चुअली अब बड़ा काफी रिवॉल्यूशन हो चुका है, और अब, अब तो ऐसे इंसुलिन भी मार्केट में आने वाले हैं जिनको आप जो है वो 15 दिन में एक बार लगाएं, महीने में एक बार लगाएं, काम हो जाएगा। क्या अभी तक ऑफिशियली लॉन्च नहीं है, परंतु रिसर्च चल रहा है और आने वाले समय में डायबिटीज के ट्रीटमेंट में काफी सारे जो है वो, अ, नए इनोवेशंस आने वाले हैं। इनफैक्ट आज बायोनिक पैंक्रियाज भी जो है वो लोगों को पैंक्रियाट, पैंक्रियाट, पैंक्रियाटिक पंप भी लगवा, लगाते हैं। टाइप 1 डायबिटीज में हम लोग पंप लगाते हैं, अपने आप बॉडी में इंसुलिन पहुंच जाता है कि बार बार प्रिक नहीं करना पड़ता है, ठीक है। ऑल्दो ट्रीटमेंट इज एक्सपेंसिव, परंतु ट्रीटमेंट, अच्छा ट्रीटमेंट पॉसिबल है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं ये ह्यूमन इंसुलिन को, ठीक है। अरे यार देखो डायबिटीज की बात आएगी और डायबिटीज का डॉक्टर पढ़ा रहा होगा, थोड़ी बात तो करेगा आपसे, है ना, ठीक है, बर्दाश्त कीजिए उसको। तो how the human insulin produce, human insulin is laboratory created by growing insulin protein within Escherichia coli bacteria E coli के। तो ई कोलाई में हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हैं और ह्यूमन इंसुलिन को हम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है बेटा, क्लियर। चलिए, insulin used for diabetes was earlier extracted from pancreas of the slaughtered cattle, cattle and pig. मैंने कहा ना आपसे कि पहले जो है डायबिटीज के इलाज में उपयोग की जाने वाली इंसुलिन जो है वो स्लॉटर्ड कैटल, बीफ से और पॉर्क से निकालते थे उसको हम के। Insulin from animal source though cause some protein patient to develop allergy और other type of reaction to the foreign protein. तो मैंने आपसे कहा ये एलर्जिक रिस्पॉन्स को प्रोड्यूस करता था वो, इसलिए बहुत अधिक सफल ट्रीटमेंट नहीं था। लेकिन जब तक ट्रीटमेंट ये अवेलेबल नहीं था तब तक इस ट्रीटमेंट को देना भी बड़ी बात थी, ठीक है।
अब इंटरेस्टिंग बात है, अब आपको बता दूँ मैं के इंसुलिन, ध्यान से मेरी बात सुना के इंसुलिन के अंदर दो चेन है, ए और बी चेन के, ए चेन और बी चेन के, दोनों चेन में एक में 21 एमिनो एसिड है, एक में 30 एमिनो एसिड के। अब ये जो, जो चेन है, इस चेन को आपको, इसको, इस चेन को बनाने के लिए दो मैसेज की रिक्वायरमेंट होती है। इसका मतलब ये कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में आपको दोनों चेन को अलग-अलग बनाना पड़ेगा। एक Vector की कॉलोनी ए चेन को बनाएगी और एक Vector की कॉलोनी बी चेन को बनाएगी, फिर दोनों चेन को आप डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़ देंगे आपस में। मतलब इंसुलिन को बनाना एकदम से ऐसा नहीं है कि आपने एक प्रोटीन बनाया सीधा निकाल लिया, नहीं, पहले ए चेन बनाएगा एक कॉलोनी, दूसरा कॉलोनी बी चेन बनाएगा, फिर दोनों चेन को आपको ज्वाइन करना पड़ेगा, तब जाके आपका एक्चुअल इंसुलिन बनेगा ह्यूमन बॉडी के लिए। क्या लिखा है देखो, पढ़ते हैं एनसीईआरटी, प्योर एनसीईआरटी का पॉइंट देख रहे हैं बेटा, ठीक है। Insulin consist of two short polypeptide chain. Insulin में दो शॉर्ट पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, एक होती है ए चेन, एक होती है बी चेन के, और ये दोनों आपस में डाइसल्फाइड ब्रिज से, डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़ी होती है। इन मैमल्स, मैमल्स में जैसे ह्यूमंस की भी हम बात करें, insulin is synthesized as a pro hormone. Insulin एक प्रो हार्मोन के रूप में बनता है, जैसे प्रो एंजाइम के रूप में बनता है बेटा के, और ये प्रो हार्मोन जो है, जैसे प्रो एंजाइम होते हैं ना कि जाइमोजन बना, फिर जो है पेप्सिनोजन बना, पेप्सिन बन गया, तो वैसे ही हम कहते हैं कि इंसुलिन प्रो हार्मोन के रूप में बनता है, जो प्रोसेस होता है, और उसके बाद फिर एक्चुअल फुली मैच्योर इंसुलिन बनता है, ठीक है। और इसमें ए, अब जो प्रो चैनल जो होती है उसमें एक एक्स्ट्रा हिस्सा होता है, उसको बोलते हैं सी पेप्टाइड बोलते हैं। तो सी पेप्टाइड ऐसा समझ लीजिए आपके कि इंसुलिन मॉलिक्यूल जब बन, जब इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है तो उसका एक जुड़वा भाई होता है, जुड़वा भाई होता है सी पेप्टाइड के। सी पेप्टाइड इंसुलिन के साथ एंडोजेनस इंसुलिन, हमारी बॉडी में जब इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है तो एक लंबी चेन बनती है, उस लंबी चेन का एक हिस्सा होता है सी पेप्टाइड। सी पेप्टाइड को अलग निकाल दिया जाता है और दो चेन के दो हिस्से ए और बी के नाम से जुड़ जाते हैं आपस में और एक्चुअल इंसुलिन बनता है। समझने में दिक्कत जा रही है? चलो मैं डायग्राम दिखाता हूं तो बात समझ में आपको आएगी। ठीक, याद रखिएगा सी पेप्टाइड मैच्योर इंसुलिन में नहीं होता है, इसको जो है वो मैच्योर इंसुलिन के मैच्योरेशन के समय हटा देते हैं। तो एक काम करते हैं, देखो ध्यान से, अब बात आपको समझ में आई यहां पे कि एक्चुअली में ह्यूमन बॉडी के अंदर इंसुलिन कैसे बनता है। ह्यूमन बॉडी के अंदर इंसुलिन बनता है कि आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि ये यहां से, यहां से ये शुरू हुआ, यहां से इसका ये बिगिनिंग है, ये इसका बिगिनिंग, बिगिनिंग वाला पॉइंट है और ये इसका जो है वो एंड वाला पॉइंट है ना बेटा। प्रोटीन चेन में एन एच टू जहां होता है वो बिगिनिंग वाला पॉइंट होता है, सी ओ एच यहां होता है वो एंड वाला पॉइंट होता है। तो एक लंबी चेन बनी है कि इस लंबी चेन में आप देख रहे हैं कि इस लंबी चेन में इस पॉइंट के बाद, इस पॉइंट के बाद आप देख रहे हो कि एक जो है वो एक हिस्सा अलग से बना है, इसमें ये हिस्सा देख रहे हैं आप, देख रहे हैं यहां तक, यहां तक गया है ना, ठीक है, ये हिस्सा जुड़ा है ना इसमें, ठीक है। अब जब एक्चुअल इंसुलिन बनेगा, जब इंसुलिन देखो ये है प्रो इंसुलिन, ये जो देख रहे हो आप ये है प्रो इंसुलिन, ये है प्रो इंसुलिन जिसमें कि आप देख रहे हो कि अल्फा और बीटा चेन, ए चेन और बी चेन के चेन जो है दोनों आपस में एक सी पेप्टाइड से जुड़ी हुई है। याद रखो, ध्यान से बात सुन के, ह्यूमन बॉडी में जब इंसुलिन का प्रोडक्शन होता है तो एक ही प्रोटीन की लंबी चेन बनती है और उस लंबी चेन के, के बीच वाले हिस्से को हम हटा देते हैं जिसको हम सी पेप्टाइड कहते हैं, और चेन के दो हिस्से बचेंगे, दोनों डबल दो, दो प्रोटीन दो चेन के रूप में वो आपस में जुड़ जाते हैं। एक कहलाता है ए चेन, एक कहलाता है बी चेन, है ना। एक्चुअली में बने तो वो एक ही एक ही साथ थे, देखिए ध्यान से, एक्चुअल में प्रो इंसुलिन में ऐसा प्रेजेंट था, लेकिन जब आपने क्या किया, आपने बाद में क्या किया, आपने इसको सी पेप्टाइड को आपने हटा दिया, आपने सी पेप्टाइड को जो है वो रिमूव कर दिया, ये आपने रिमूव किया। देखिए चलिए मैं इसको रिमूव करता हूं, हटा दिया इसको मैंने, ठीक है, मैं हटा रहा हूं सी पेप्टाइड को, ये देखिए सी पेप्टाइड मैंने पूरा हटा दिया, अब बन जाएगा ये, ये हटा दिया मैंने, ठीक है। मैं व्हाइट पेन से इसका इस्तेमाल कर रहा हूं इसको हटाने के लिए, ठीक है, इसलिए मुझे वक्त लग रहा है थोड़ा सा। ये मैंने इसको हटा दिया, हटा दिया बेटा, देखो है ना। अब देखो ये हटा दिया सी पेप्टाइड, खत्म, बात खत्म, काट दिया यहां से हमने इसको। अब ये बन गया, ये बन गया हमारा एक्चुअल इंसुलिन बन गया, ये हमारा एक्चुअल इंसुलिन बन गया, बन गया है ना। लेकिन जब आप Biotechnology में रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यूज करते हैं तो आप सी पेप्टाइड के साथ एक लंबा चेन नहीं बना सकते हैं आप, क्योंकि दिक्कत यह है उसमें कि लंबा चेन बना लोगे लेकिन फिर सी पेप्टाइड को हटाओगे कैसे, हमारी बॉडी में तो नेचुरल मैकेनिज्म है, तो वो प्रोसेस ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। इससे अच्छा तो ये है कि ए चेन अलग बना लो, बी चेन अलग बना लो और दोनों को जोड़ दो आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड से, that is the more easy method क्या। और हमेशा टेक्नोलॉजी में जो चीजें आसान होती है उनको हम पिकअप कर लेते हैं, भाई उसमें हमको कॉम्प्लिकेशन कम देखने मिल रहा है, ठीक है। तो ये तरीका होता है इसको बनाने का, समझ में आई बात। तो सी पेप्टाइड हमेशा तो, तो अब एक इंटरेस्टिंग बात है कि इंसुलिन जो बनता है वो यूज होता, यूटिलाइज होता है बॉडी के अंदर के। तो हमारे मान लो हम किसी पेशेंट को बाहर से इंसुलिन दे रहे हैं और उसकी बॉडी में भी थोड़ा सा इंसुलिन बनता है और हमें पता लगाना है कि उसकी बॉडी में नेचुरल इंसुलिन कितना है। ना, आप बाहर से मान लो 10 यूनिट इंसुलिन किसी को दे रहे हो और बॉडी में 10 यूनिट इंसुलिन अपने आप बन रहा है, तो टोटल 20 यूनिट इंसुलिन काम कर रहा है बॉडी के अंदर, ठीक है। और मैं एज ए डॉक्टर मुझे पता लगाना है कि इसको हम बाहर से मैं जो इंसुलिन दे रहा हूं इसके अलावा इसकी बॉडी कितना इंसुलिन बना रही है, तो मैं एक काम करता हूं, मैं सी पेप्टाइड का टेस्ट लाता हूं। सी पेप्टाइड की जो रीडिंग आती है ना वो ये बतलाती है कि बॉडी के अंदर कितना एंडोजेनस इंसुलिन बन रहा है, ठीक है। जब हमें टाइप 1 डायबिटीज पता करना होता है तो हम दो स्पेसिफिक टेस्ट करते हैं। एक करते हैं हम गैड एंटीबॉडी टेस्ट करते हैं हम, एक हम करते हैं गैड एंटीबॉडी, एक हम करते हैं बेटा गैड एंटीबॉडी टेस्ट करते हैं हम, ठीक है। एक करते हैं हम, एक हम करते हैं, एक सेकंड के, एक हम करते हैं बेटा क्या, एक हम करते हैं गैड एंटीबॉडी टेस्ट करते हैं हम, ठीक है। और दूसरा करते हैं हम सी पेप्टाइड वाला टेस्ट करते हैं। सी पेप्टाइड का रिजल्ट जब नीचे आता है या जीरो आता है मतलब बॉडी में इंसुलिन नहीं बन रहा है, टाइप 1 डायबिटीज श्योर शॉट है, ठीक है, क्लियर। बहुत सारे इसके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन होते हैं, तो मैं टेस्ट आपसे डिस्कस यहां पर नहीं करूंगा डिटेल में, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कि सी पेप्टाइड जो है वो नेचुरल इंसुलिन में देखने मिलता है हमको। बाय रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी हम यूज करेंगे तो हम ए चेन और बी चेन को अलग अलग प्रोड्यूस करेंगे। तो देखिए आप, ये हमारा एक्चुअल ह्यूमन इंसुलिन है काम करने वाला, ठीक है। अब क्या लिखा है इसमें देखो एनसीईआरटी में, The main challenge for the production of insulin using rDNA technique, recombinant DNA technology technique use करने पर इंसुलिन प्रोडक्शन के दौरान मुख्य, अ, चैलेंज क्या आता है, was getting insulin assembled into mature form, परिपक्व फॉर्म में इंसुलिन को मैच को बनाना, ठीक है। In 1983 Eli Lilly and American company prepared two DNA sequences. 1983 में एली लिली कम-, अमेरिकन कंपनी ने दो डीएनए सीक्वेंस को तैयार किया जो ए और बी चेन को करस्पॉन्ड करते हैं और ह्यूमन इंसुलिन के ए और बी चेन को करस्पॉन्ड करते हैं, उसको कोड करते हैं। और इनका इस्तेमाल उसने क्या किया, एस्चेरिचिया कोलाई के प्लाज्मिड में उसको ऐड किया उन्होंने और अलग-अलग कॉलोनी तैयार की उन्होंने, सेपरेट उन्होंने कॉलोनी तैयार की, एक कॉलोनी से चेन ए को बनाया गया, एक कॉलोनी में चेन बी को प्रोड्यूस किया गया और बाद में इसको जो है आपस में जोड़ दिया गया और एक्चुअल जो ह्यूमन इंसुलिन है उसको बना लिया गया, ठीक है, क्लियर। देखिए, और जो Biotechnology के हेल्प से, जो बेटा, बेटा Biotechnology के हेल्प से जो इंसुलिन बनता है उसे क्या बोलते हैं, उसे हम ह्यूमुलिन कहते हैं। उसके लिए हम ह्यूमुलिन वर्ड का यूज करते हैं। It is a small simple protein consist of 51 amino acid, क्या एक में 30 होते हैं, एक में 21 होते हैं बेटा चेन के अंदर, क्या, और ये डाइसल्फाइड चेन से आपस में जुड़ा होता है, इंसुलिन चेन ए और चेन बी, और ये है डाइसल्फाइड बॉन्ड, ये ना, ये सल्फर सल्फर, ठीक है ना, ये डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं, है ना, ठीक है, क्लियर। और इसे बनाने के लिए हम क्या इसका यूज करते हैं, जो machinery is Escherichia coli bacteria, जो हमारे इंटेस्टाइन में देखने मिलता है, तो it's behave like a factory, ये इंसुलिन को बनाने के लिए एक फैक्ट्री के रूप में काम करता है। इट्स अ माइक्रोबायल फैक्ट्री जो ह्यूमन इंसुलिन का प्रोडक्शन करती है, क्लियर, ठीक है। और आप देख रहे हैं कि इसके लिए हमने ए और इंसुलिन के ए और बी चेन को प्रोड्यूस करने के लिए प्लाज्मिड्स को तैयार किया, हमने अलग-अलग कॉलोनी को तैयार किया। याद रखिएगा दो अलग-अलग कॉलोनी का इस्तेमाल करते हैं इसमें हम, ठीक है। तरीका वही है, प्लाज्मिड में आप जीन को देखिए, अभी आपको पता है ए चेन का सीक्वेंस क्या है, तो ए चेन के सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आपने डीएनए को तैयार कर लिया, ऐसा डीएनए तैयार किया जो ए चेन के सीक्वेंस को, को कोड करता है और जो बी चेन के सीक्वेंस को कोड करता है उसका डीएनए तैयार कर लिया आपने, मतलब आपने आर्टिफिशियली जीन तैयार कर लिया आपने और उन जीन को आप इंट्रोड्यूस कर दोगे प्लाज्मिड के अंदर और आपका जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी काम करना शुरू कर देगा, ठीक है। Human insulin is the only animal protein to have made in bacteria in such a way that its structure is absolutely identical to that of the natural, natural molecule. मतलब ह्यूमन इंसुलिन एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसको जब बनाया गया, आ, Biotechnology के हेल्प से, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के हेल्प से, तो एग्जैक्टली ये नेचुरल मॉलिक्यूल के समान बनता है, कोई फर्क नहीं होता, कोई कॉम्प्लिकेशन देखने इसमें नहीं मिलता हमको, ठीक है। This reduces the possibility of complication resulting from the antibody production, ठीक है। अब याद रखिए इंसुलिन का डोज इंपॉर्टेंट होती है, इंसुलिन का डोज मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट होता है। तो जो इंसुलिन से जुड़े हुए मोस्ट ऑफ द कॉम्प्लिकेशन है ना, वो ऐसे होते हैं कि आपने अधिक डोज इंसुलिन का दे दिया तो पेशेंट को हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा, मतलब उसका शुगर एकदम से कम हो जाएगा, तो आपको इंसुलिन का डोज मैनेज करना होता है, ठीक है। कई बार इंसुलिन का डोज कम होता है तो पेशेंट का हाई शुगर लेवल बड़ा होता है, तो कोई वैसे में इंसुलिन देने का कोई फायदा नहीं हो पाता है, तो आपको मैनेज करना होता है पेशेंट टू पेशेंट कि भाई पेशेंट का बॉडी वेट कितना है, पेशेंट का मेटाबॉलिक रिस्पॉन्स किस तरह का है, पेशेंट को और दूसरी गोलियां कौन सी चल रही हैं, पेशेंट जो है वो किस प्रकार से जो है वो कंप्लाइंस क्या है दवा को लेके, तो इन सब चीजों को डिसाइड करके हम लोग फिर इंसुलिन का डोज डिसाइड करते हैं, ठीक है। अब क्या कोई दूसरे भी ऐसे उत्पाद हैं मेडिकल साइंस में जिनका उपयोग हम जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग की, की मदद से इनको तैयार करते हैं और जिनका हम मेडिकल साइंस में यूज करते हैं? चलो उस पर बात कर लेते हैं। अरे आप पहले बताओ, मेरे को एक बात बताओ, आप लोग इस पूरे चैप्टर में बोर तो नहीं हो रहे ना? आपके कई लोगों को लग रहा हो कि सर बड़ा टेक्निकल सा है, बोर सा है, बोर। अरे ये तो कई, मेरे को तो कई सारे ऐसे मैसेज मिले, कई कमांडो बोल रहे हैं कि सर हमको तो Biotechnology में कुछ करना है। मैं कहता हूँ बेटा मेरा Biotechnology पढ़ाने का मतलब ये नहीं कि तुमको एमबीबीएस के रास्ते से हटाने, हटाना, नहीं, मेरा पर्पज इतना है you should know about the aspect of the Biology के, और क्लियर कर दूं के आप एमबीबीएस कीजिए अच्छे से के, और उसके बावजूद आप में Biotechnology का आप में इंटरेस्ट है तो आप एमबीबीएस के बाद जो है जीआरई निकाल के अब्रॉड जाके बाहर की यूनिवर्सिटी में Biotechnology में आप सीधा पीजी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो, और दूसरी बात है कि इंडिया में यदि Biotechnology की बात करें तो बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट्स इंडिया में, दुर्भाग्य की बात है कि एक वीआईटी छोड़ दे या वेल्लोर का दो चार पांच इंस्टीट्यूट छोड़ दे या Biotechnology के, उसके अलावा आपको बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट देखने नहीं मिलेंगे यहाँ पे। यहाँ पर जो, जो छोटे जिलों में, छोटे शहरों में जो कॉलेज है जहाँ पर बायोटेक, बीएससी Biotechnology चलता है तो वो केवल नाम मात्र का होता है और उसके, उसमें केवल डिग्री भर मिलती है। याद रखिए डिग्री काम नहीं करती, काम व्यक्ति करता है, इसलिए डिग्री इकट्ठी करने का कोई मतलब नहीं है आपको काम ना आता हो के, और काम आता हो तो डिग्री भले ही ना हो काम चल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए Biotechnology जो है उसमें केवल डिग्री भर नहीं लेना हमको, उसमें हमको सीखना है काम। सीखने के लिए हमको एक इंटरनेशनल लेवल, लेवल की लेबोरेटरी में काम करना पड़ेगा और वो पॉसिबल केवल अब्रॉड का या आप अच्छी जगह से ग्रेजुएशन कीजिए Biotechnology में, देन पीजी के लिए बाहर जाना पड़ेगा, तब आपको सही मालूम चलेगा कि Biotechnology का वेटेज कितना है, ठीक है। अदरवाइज इंडिया में आदमी जो है वो एक लेवल के बाद डिग्री लेने के बाद फिर वो नौकरी ढूंढता है, ठीक है। और सबसे बड़े दुर्भाग्य की बात यह है कि डिग्री लेने के बाद आदमी को नौकरी ढूंढना पड़े, ठीक है। नौकरी चलकर डिग्री आदमी के पास आना चाहिए कि भैया तुम क्वालिफाइड आदमी हो, चलो हम, हमको ज्वाइन करो, ऐसा होना चाहिए जैसा पहले आईआईटी में पहले होता था। अब आईआईटी में भी दिक्कतें हो रही हैं हालांकि, क्योंकि सीटें बढ़ गई हैं, कम रोजगार कम हो रहा है, तो अब Package घटते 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 अभी Package घट रहा है कि एक समय जो है फिर नौकरी मिलने में भी दिक्कत होने लगेगा, ठीक है। सब आईआईटी में ऐसा नहीं है, पर मोस्ट ऑफ दी जो, जो, जो बाद में कॉलेज खुले उनमें दिक्कतें हो रही हैं। कि आईआईटी बॉम्बे की बात करें, आईआईटी दिल्ली की बात करें, तो ये they are top most college है जो, जो बेहतर कर रहे हैं, लेकिन यहाँ भी एवरेज पैकेजेस कम हुए हैं। ठीक है, तो चलिए, और मैं आपसे हमेशा कहता हूँ मेडिकल साइंस एक सेल्फ सस्टेन प्रोफेशन है कि आपने मेडिकल में एंट्री किया आपने, अब आप, आप टेबल डेस्क लाके बैठ गए, थोड़ा समय लगेगा, वक्त लगेगा आपको, आपका स्किल ठीक होगा, आपका पेशेंट आएगा ठीक होगा, माउथ पब्लिसिटी होगी और एक दिन थोड़े दिन में चलने लगेगा काम आप करके। यू, आप, वही बात है, मेडिकल बिजनेस नहीं है, इसलिए इसमें बिजनेस की ग्रोथ भी ना देखें आप, इसमें ये प्रोफेशनल है, के ये एक डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोफेशन है के जो आदिकाल से चला आ रहा है। यानी हर शहर में आप कोई भी ह्यूमन सिविलाइजेशन उठा के देख लें, हर टाउन के अंदर जो है आपको वैद्य का जिक्र मिलेगा। आपको यूनान की बात करें, आप रोम की बात करें, आप भारत की प्राचीन सभ्यता की बात करें, आपको कोई ना कोई व्यक्ति ऐसा मिलेगा जिसको इलाज करना आता होगा, ठीक है।
राइनोप्लास्टी नोज सर्जरी की शुरुआत जो है इंडिया से हुई है, सुश्रुत ने किया उसको, ठीक है। मेडिकल साइंस जो है वो इंडिया ने बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया इसके अंदर। ये बात अलग है कि बाद में मॉडर्न साइंस आया, हमारा पुराना लिटरेचर खत्म हो गया पूरा, के प्रिजर्व नहीं कर पाए, हमारी कई गलतियां हुई हैं, लेकिन जो है तब भी हम इतना कहते हैं कि मेडिकल को आप धंधा नहीं समझ सकते इसको आप, इट्स इट्स मेडिकल आपको एक पर्सनालिटी देता है, कि आपको पावर देता है to help others in the time of their bad time, क्या ठीक। चलिए, तो अभी हम बात कर रहे हैं कि वो कौन से और दूसरे प्रोडक्ट हैं जिनका उपयोग हम जो है Biotechnology की हेल्प से बनाकर करते हैं और Biotechnology की हेल्प से हेल्प से जिनको बनाते हैं वो उनका उपयोग करते हैं। तो देखिए, इंसुलिन हम डायबिटिक पेशेंट के लिए यूज करते हैं, और इसके अलावा फैक्टर 8 इसको भी Biotechnology की हेल्प से तैयार करते हैं हम, जिसका उपयोग हम जो है वो हीमोफीलिया के इलाज में करते हैं। फैक्टर 9 का उपयोग हम हीमोफीलिया बी के इलाज में करते हैं। ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन भी जो है हम Biotechnology की हेल्प से जो है वो तैयार कर सकते हैं, इसमें भी एस्ट्रोक्लाई का प्रयोग करते हैं। Erythropoietin for treating anaemia, anaemia का एनीमिया का ट्रीटमेंट का ट्रीटमेंट करने के लिए एरिथ्रोपोइटिन को भी हम Biotechnology की हेल्प से लेते हैं, प्राप्त करते हैं। इनके 3 टाइप ऑफ इंटरफेरॉन, ये क्या होते हैं, अल्फा बीटा और गामा इंटरफेरॉन के, अल्फा अल्फा बीटा और गामा इंटरफेरॉन के, ये भी हमको जो है वो किससे मिलते हैं, हमको Biotechnology से मिल जाते हैं। क्या several type of interleukins, interleukins जो है इम्यून सिस्टम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ये इम्यून सिस्टम की फंक्शनिंग को इंप्रूव करते हैं, तो इन इंटरल्यूकिन्स को भी हम जो है वो Biotechnology के हेल्प से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा granulocyte macrophage colony stimulating factor G M C S F कहते हैं, granulocyte macrophage colony stimulating factor, ये वो फैक्टर होते हैं जिनका जिनका उपयोग हम जो है बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन में बोन मेरो को स्टिमुलेट करने में करते हैं। जब किसी को ब्लड कैंसर होता है और उसका इलाज करने के लिए बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ता है, तब वहां पर हमें इन फैक्टर की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, दूसरा है granulocyte colony stimulating factor G C C C S F के, इसका उपयोग हम न्यूट्रोफिल प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करने के लिए करते हैं, तो कीमोथेरेपी के बाद में और जो है वो हीमोपोइटिक स्टेम सेल्स को जो है वो मोबिलाइज करने के लिए, उनको नंबर बढ़ाने के लिए हम जो है वो इस इन फैक्टर का यूज करते हैं। तो मतलब ये कई बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस के बाद भी हमें कुछ केमिकल फैक्टर की रिक्वायरमेंट होती है, उनको हम Biotechnology के हेल्प से बना सकते हैं। ये वही प्रोडक्ट हैं, 30 तरह के प्रोडक्ट जो बना जो जो अप्रूव्ड है, 12 जो इंडिया में अवेलेबल है, तो हम उन्हीं को देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर tissue plasminogen activator TPA, TPA का फुल फॉर्म है टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर। इसका उपयोग हम जो है ब्लड क्लॉट को डिसॉल्व करने में करते हैं और इसको भी हम Biotechnology की हेल्प से बना सकते हैं। ठीक है। फिर adenosine deaminase, very very IMP, adenosine deaminase का उपयोग हम जो है वो सीवियर कंबाइंड इम्यूनोथेरेपी SCID, जिसमें कि बच्चे के अंदर ह्यूमरल और सेलुलर इम्यूनिटी दोनों बाई जन्म बाई बर्थ एब्सेंट होती है, तो उसके इलाज के लिए हम क्या करते हैं, SCID severe combined immunodeficiency के इलाज के लिए हम एडेनोसिन डीएमिनेज का इस्तेमाल करते हैं और इस पूरे और जो है वो ये केमिकल भी Biotechnology के हेल्प से हमें मिल जाता है, ठीक है। फिर एंजियोस्टेटिन और एंडोस्टेटिन के, एंजियोस्टेटिन और एंडोस्टेटिन जो है होती है ये एंटर एंटी कैंसर, ये एंटी कैंसर ड्रग है जिनका ट्रायल किया जा रहा है और ये ब्लड कैंसर के और दूसरे तरह के कैंसर का, का इलाज करने में इफेक्टिव दवाएं हैं, ठीक है। फिर पैराथायराइड हार्मोन जो है उसको भी हम Biotechnology की हेल्प से तैयार कर सकते हैं, क्या। Hepatitis B surface antigen very very IMP के, ये हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन जो है एक तरह का जो है वैक्सीन है और इस वैक्सीन को हम जो है वो Biotechnology के हेल्प से तैयार करते हैं। याद रखिएगा, ऐसा वैक्सीन जो Biotechnology के हेल्प से तैयार किया जाता है उसका आंसर है हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन। तो हेपेटाइटिस बी का जो वैक्सीन है बेटा इसको जो है हम जो है वो, अ, Biotechnology के हेल्प से तैयार करते हैं, ठीक है। ठीक, तो आज हमने क्या देखा, आज हमने एक एस्पेक्ट देखा, हमने आज एक एस्पेक्ट देखा कि मेडिकल साइंस में हम किस प्रकार से Biotechnology से बने हुए उत्पादों का उपयोग कर सकते हैं और क्या-क्या उत्पाद हमको मिलते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे कि what is the meaning of gene therapy कैसे करते हैं हम, के, कि एक हम किससे इंसिडेंस समझेंगे कि 4 ईयर चाइल्ड के अंदर जो है किस प्रकार से Gene therapy को हमने इस Biotechnology के हेल्प से जो है इस्तेमाल किया हमने के। तो Gene therapy क्या होता है और दूसरे एस्पेक्ट को हम देखेंगे, ठीक है। तो मैंने पहले भी आपसे कहा बेटा कि Biotechnology में बहुत कुछ समझने का है, याद थोड़ा सा याद रखने का भी इसके अंदर है के, और कॉन्सेप्ट काफी सारे इसके अंदर, तो दिमाग में रखिएगा इसमें। और please don't forget to solve DPS, DPS जरूर सॉल्व कीजिएगा क्योंकि हमें मालूम चलना चाहिए कि हम हर दिन जो पढ़ रहे हैं उससे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है। फिर रही बात कोर्स को लेके, तो मैं आपसे कहना बेटा कि मैंने आपसे कहा कि कोर्स को पूरा होने में 10-5 दिन आपके एक्स्ट्रा लग सकते हैं इसमें, क्योंकि देखिए सिंपल सी बात है, हमने कई लोग बच्चों का बोला कि कुछ इंस्टीट्यूट ऐसे जो कोर्स को पूरा कर दिया अभी तक के। मैं इतना जानता हूं कि मैं ईमानदारी से पढ़ा रहा हूं, 1 जून से लगातार पढ़ा रहा हूं कि 1 या 2 दिन जब मेरी तबीयत ठीक नहीं रही या कोई नेशनल हॉलीडे था उसके अलावा हम कभी छुट्टी नहीं लिया हम लोगों ने के, पूरा समय हम मेहनत, मेहनत करते रहे लगातार के, और उसके बावजूद यदि हमें लगता है कि हम और लेकिन क्वालिटी पे कंप्रोमाइज कभी नहीं किया हमने के, यानी जो चैप्टर पूरा पढ़ रहे हैं उसमें से कोई भी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा आपसे बनना चाहिए क्वेश्चन उठ के, इसलिए प्लीज मुझे थोड़ा वक्त दीजिए क्या, ठीक है। मैं आपका कोर्स समय पे पूरा करूंगा, पूरी कोशिश कर रहा हूं, पूरे, पूरे, पूरी टीम कोशिश कर रही है इसको लेकर के, लेकिन हम, हम जल्दबाजी में कुछ निपटा, यानी हम निपटारा करना नहीं चाहते हैं आपके, हम चाहते हैं आपको पढ़ाना के, आपको एम्पावर करना चाहते हैं आपके, और इट नीड्स सम टाइम, ठीक है। चलिए तो पढ़ते हैं बेटा, मेहनत करते रहते लगातार के, और आप हमेशा अपने अंदर यकीन बनाए रखिए बेटा, आप अच्छा करेंगे एग्जाम में, डेफिनेटली अच्छा करेंगे, लेकिन खूब सारे एमसीक्यूज लगाइए आप और रिवाइज रिविजन पर भी ध्यान दीजिए। ऑल द बेस्ट। चलिए आपको समझ में आया कि ह्यूमुलिन का प्रोडक्शन कैसे होता है और कितने जो है कैसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी ने हमारी लाइफ में बड़ा परिवर्तन किया है। पहले जब ह्यूमुलिन नहीं था ना तो हम पॉर्क इंसुलिन यूज करते थे के, और, अ, जो है हार जो है ह्यूमुलिन के बन, के कारण जो है अब क्या हो गया कि पूरा का पूरा डायबिटीज का ट्रीटमेंट जो है वो इंसुलिन से जो हम करते हैं, अ, कई केसेस में हमको इंसुलिन का इस्तेमाल करना पड़ता है डायबिटीज को ट्रीट करने के लिए, तो आज हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए वाली इंसुलिन का यूज कर पा रहे हैं, ठीक है। फिर चलिए तो अभी हम दूसरा पार्ट जो लेक्चर का देखेंगे, लेक्चर 13 जो है हमारा, उसमें हम बात करेंगे बेटा सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी के ऊपर, ADA Deficiency को, अ, सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी डिजीज के ऊपर, ADA Deficiency के ऊपर बात करेंगे और Gene therapy के बारे में। चलिए समय खराब नहीं करते हैं, लेक्चर का दूसरा भाग सुनते हैं।
Hello commandos, welcome to Biomentors classes online. I am doctor Geetendra Singh. हम पढ़ रहे हैं Biotechnology. और देखो बेटा, अभी तक हम क्या देख चुके हैं, अभी तक Biotechnology में हमने पूरे की पूरी प्रोसेस क्या होती है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है, पूरा प्रोसेस पढ़ा हमने, ठीक है। उसके बाद हमने जो है नेक्स्ट चैप्टर में क्या पढ़ रहे हैं बेटा, हम पढ़ रहे हैं इसमें एप्लीकेशन ऑफ Biotechnology. यानी 12th एनसीईआरटी में जो Biotechnology का जो यूनिट है उसमें जो है वो दो चैप्टर इंक्लूड है बेटा, चैप्टर नंबर 11 एंड 12। तो पहले में हमने देखा था जो प्रोसेस है उनके बारे में बात करा, सेकंड में हम बात कर रहे हैं एप्लीकेशंस के बारे में। तो अभी तक हम क्या देख चुके हैं, अभी तक हम देख चुके हैं कि Biotechnology का जो है वो एग्रीकल्चर में हम क्या इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना बेटा। और मैंने आपको कई सारे एमसीक्यूज भी दिए इस पर जो डीपीएस के अंदर आपने सॉल्व किए होंगे, तो आपको समझ में आया होगा कि एग्जाम में क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है, ठीक है। तो हमने देखा बीटी कॉटन क्या होता है, हमने देखा कि आरएनए इंटरफेरेंस क्या होता है, ठीक, उसको समझा। फिर हमने सेकंड एस्पेक्ट में बात की हमने कि कैसे Biotechnology का इस्तेमाल हम मेडिसिन के फील्ड में करते हैं। एंड हमने ये देखा कि किस प्रकार से जो है वो ह्यूमन वेलफेयर के लिए हम Biotechnology का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वहां पर हम बात करते हैं मेडिसिन के फील्ड के बारे में। तो पिछली क्लास में हमने देखा था कैसे जो है वो ह्यूमुलिन को हम प्रोड्यूस कर पाते हैं, कैसे हम जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हार्मोन जो इंसुलिन है जिसका इस्तेमाल हम डायबिटीज के ट्रीटमेंट में करते हैं उसको हम बैक्टीरिया से निकाल पाते हैं। इसके अलावा हमने कई सारे दूसरे केमिकल्स के बारे में बात की थी। हमने देखा था जो है वो टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर के बारे में बात किया था हमने, के हमने हीमोफीलिया को कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स के बारे में भी बात किया था, देखा था ना के। तो हमने देखा था हाँ Biotechnology हमारे लिए एक बड़ा रिसोर्स है जो हमें फाइन केमिकल्स जो है वो उपलब्ध करवाता है, ठीक है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हम बात करते हैं बेटा, क्या हम जेनेटिक इंजीनियरिंग का इस्तेमाल कर कर किसी बीमारी को भी ठीक कर सकते हैं? क्या हम अनुवांशिक बीमारियां, ऐसी बीमारियां जो जन्मजात होती है, बाई बर्थ होती है, क्या उनका इलाज करने में हम सक्षम हैं? ठीक है, आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि Gene therapy क्या होता है, क्या वाकई में हमारे हाथ में एक जो है वो चाबी लग चुकी है, एक की हमारे हाथ में लग चुकी है जिसका इस्तेमाल करके हम जो है वो ऐसी बीमारियां जिनको लोग अभिशाप मानते थे, ऐसी बीमारियां जो बाई बर्थ होती है जिनका कोई इलाज नहीं है, क्या उन बीमारियों को हम जो है वो हटा सकते हैं, ठीक है, कंट्रोल कर सकते हैं, क्या कोई तरीका है हमारे पास? चलिए हम उस पर अब आगे बात करेंगे। तो पिछली क्लास में हमने क्या देखा था बेटा, हमने देखा था ह्यूमुलिन के बारे में कि ह्यूमुलिन क्या है, के ठीक। हमने बात किया था इंसुलिन के बारे में कि सी पेप्टाइड क्या होता है, इंसुलिन की ए चेन क्या होती है, बी चेन क्या होती है, कैसे हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की हेल्प से जो है वो इंसुलिन को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। चलिए आज एक कॉमन कॉन्सेप्ट दिमाग में पहले डाल लेते हैं एंड Gene therapy पर आगे बढ़ने के पहले एक दिमाग के अंदर अपने अपने ब्रेन में एक कॉमन कॉन्सेप्ट को डाल लेते हैं कि देखो भाई, कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर पढ़ा है बेटा हमने जेनेटिक्स के, हमने प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ा हुआ है के, हमने मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस भी पढ़ा हुआ है अच्छे से, ठीक है ना। कोई भी जेनेटिक डिसऑर्डर का कारण होता है एक फॉल्टी जीन, ठीक है, किसी कारण से एक जीन के अंदर कोई फॉल्ट होता है और वही फॉल्ट जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है अनुवांशिक विकार के लिए, जेनेटिक जो है वो डिजीज के लिए। ठीक है, तो हम इतना जानते हैं कि आ, मतलब एक सेल जिसके अंदर जो है नॉन फंक्शनिंग जीन होगा, फॉल्टी जीन होगा। देखो बेटा, फॉल्टी जीन के दो, दो, दो प्रकार से हो सकता है। फॉल्टी जीन ऐसा जीन जो कि ऐसा प्रोटीन बना रहा हो जो नॉन फंक्शनल प्रोटीन हो, किसी काम का ना हो, उसके अंदर जीन के अंदर म्यूटेशन हो गया तो नॉन फंक्शनल प्रोटीन बन रहा है, प्रोटीन तो बन रहा है लेकिन वो किसी काम का नहीं है, ठीक है। या कई बार ऐसा होता है कि जीन अपने आप को एक्सप्रेस ही नहीं कर पा रहा है वो, ठीक है। दोनों प्रकार से हम नॉन फंक्शनिंग बोल सकते हैं, फॉल्टी फंक्शनिंग जीन बोल सकते हैं। तो कुल मिला के हमने बोला इन दोनों कंडीशन हमने बोला कि जीन फॉल्टी है, उसको जो उत्पादन करना चाहिए था, जो प्रोडक्शन करना चाहिए था, वो प्रोडक्शन वो नहीं कर पा रहा है। क्लियर? ठीक है। अब इसके कारण होती है अनुवांशिक बीमारियां, और यदि हमको अनुवांशिक बीमारी को ठीक करना है तो हमें फॉल्टी जीन को रिप्लेस करना पड़ेगा हेल्दी जीन से। या तो हम रिप्लेस कर दें या फॉल्टी जीन को पड़ा रहने दें, हम एक हेल्दी जीन भी इंट्रोड्यूस कर दें। हेल्दी जीन जो प्रोडक्ट बनाएगा उस प्रोडक्ट से जो है वो जो, जो बायो, देखो बेटा, हर जीन, हर जीन अपने आप को एक्सप्रेस करता है by the way of transcription and translation. Gene पहले ट्रांसक्रिप्शन करेगा, एमआरएनए बनेगा, एमआरएनए से प्रोटीन बनेगा, जिसे हम ट्रांसलेशन कहते हैं, और प्रोटीन एंजाइम में कन्वर्ट होगा और वो एंजाइम किसी ना किसी बायोसिंथेटिक पाथवे को कंट्रोल कर रहा होगा। क्लियर? और जो है यदि एंजाइम, यदि एंजाइम में कोई फॉल्ट है तो वो बायोसिंथेटिक पाथवे जो है रुक जाएगा, क्योंकि वो वास्तव में कैटलाइज होने वाला रिएक्शन है। वो ऐसा रिएक्शन है जिसको जब तक एंजाइम नहीं मिलेगा वो रिएक्शन बड़ी धीमी गति से ऑपरेट होगा और मतलब उसकी जो प्रोडक्ट की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो ही नहीं पाएगा। कई बार सेल के अंदर क्या होता है, कई ऐसे एरर होते हैं जिसमें कि एक एंजाइम जो है वो फॉल्टी बन जाता है एंजाइम, क्योंकि जीन फॉल्ट है, फॉल्ट जीन में है इसलिए एंजाइम फॉल्टी बनेगा, फॉल्ट जीन के अंदर होगा तो एंजाइम फॉल्टी बनेगा। जब एंजाइम में फॉल्ट होगा, फॉल्ट का मतलब गलत के काम नहीं करने वाला के, तो ऐसा एंजाइम बना जो काम नहीं कर पा रहा है, तो क्या होगा, एक मेटाबॉलिक पाथवे कहीं पर अरेस्ट हो जाएगा, रुक जाएगा उठ के, और वो सेल के लिए एक टॉक्सिक इफेक्ट होगा, क्योंकि वो केमिकल जिसका मेटाबॉलिज्म होना चाहिए था वो रुक गया है कि वो केमिकल सेल में कई बार इकट्ठा होने लगता है और कई बार कई टॉक्सिक इफेक्ट उस केमिकल के आते हैं। ठीक है भाई, देखो सेल के अंदर जो मेटाबॉलिक पाथवे चल रही है ना, वो सब बड़ी सोच समझ के चल रही है कि कौन सा केमिकल किस फॉर्म में बाहर निकालना है ताकि सेल के अंदर टॉक्सिसिटी ना हो जाए। तो आप देखेंगे अधिकांश केसेस में कोई ना कोई एक फॉल्ट है एंजाइम में और जिसके चलते केमिकल इकट्ठा होने लगा है, बनने लगा है। चाहे वो आप जो है फिनाइल कीटोन्यूरिया की बात करें, चाहे आप जो है एल्केप्टोन्यूरिया की बात करें, आपके हर जगह यही प्रॉब्लम है कि वो जीन के अंदर फॉल्ट हो गया है, एंजाइम फॉल्टी है, तो मेटाबॉलिज्म प्रॉपर नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो अब आपके पास इलाज क्या है? वैज्ञानिक कहते हैं कि इलाज हमारे पास ये कि हम एक हेल्दी जीन इंट्रोड्यूस कर दें और वो हेल्दी जीन जो एंजाइम की कमी पड़ रही है उस एंजाइम को बनाना शुरू कर दे, और जब वो एंजाइम बनने लगेगा तो पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।
पर प्रॉब्लम यह है कि, कि हमारी बॉडी में ट्रिलियंस ऑफ सेल्स है, कई सारी कोशिकाएँ हैं, क्या सभी सेल में हम एक एक वो जीन को इंट्रोड्यूस कर पाएँगे? तो एक व्यक्ति, एक एडल्ट व्यक्ति के लिए तो ये, ये, ये जो है, जो चीज है वो प्रॉब्लमेटिक है। एंड एडल्ट व्यक्ति में Gene therapy कर पाना जो है थोड़ा सा मुश्किल काम होता है और उतना सक्सेसफुल नहीं है। लेकिन यदि हमें पता है कि हमारी पीढ़ियों में, हमारी जनरेशन में ये जीन प्रेजेंट है जिसमें फॉल्टी जीन है, तो हम एम्ब्रियो के लेवल पर वो चीज परिवर्तन कर सकते हैं, जाइगोट के लेवल पर परिवर्तन कर सकते हैं। जाइगोट में यदि आपने हेल्दी, आपको पता है कि फैमिली हिस्ट्री है इस, इस पर्टिकुलर बीमारी की, तो आपने जाइगोट में ही जो है वो एक, अ, हेल्दी जीन इंट्रोड्यूस कर दिया है। अब जाइगोट डिवाइड करेगा तो हेल्दी जीन हर एम्ब्रियो के हर सेल तक पहुँच जाएगा, परमानेंट क्योर हो जाएगा जनरेशन आफ्टर जनरेशन के लिए। यानी आपने कई पीढ़ियों का इलाज कर डाला आपने जाइगोट में हेल्दी जीन को इंट्रोड्यूस करके। ठीक है, फैसिनेटिंग है, अद्भुत है, क्या वाकई में ऐसा होता है? ठीक है, देखिए अब आपको दिखाता हूँ मैं कि this is the original slide of Saint Jude Children's Research Hospital. क्या ठीक आप देख रहे हैं इसमें कि ये Saint Jude Children's, uh, Research Hospital है। ठीक है, और यहाँ पर जो है this is one of the, uh, very famous, uh, centre for the gene therapy के। तो हम क्या देख रहे हैं, देखिए ये what is a gene therapy. Gene therapy gives patient a healthy version of defective gene के। Gene therapy में हम सेल के अंदर जो है वो हेल्दी जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं, जिससे कि जो है सेल के फंक्शन को हम रिस्टोर कर पाते हैं। के तो दरअसल आज दुनिया भर में कई सारे ऐसे सेंटर खुल गए हैं जहाँ पर Gene therapy को वाकई में किया जा रहा है। ठीक है, चलिए अब ये तो बात है, मतलब ये कि हाँ प्रैक्टिकली पॉसिबल है और इस प्रकार के इलाज चल रहे हैं। ठीक है, अब बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आपको यदि जो है, आपको यदि जो है वो ह्यूमन बॉडी के अंदर यदि आपको हेल्दी जीन इंट्रोड्यूस करना है एक ह्यूमन सेल के अंदर, तो आप क्या करेंगे? क्या आप प्लाज्मिड Vector का यूज करेंगे? नहीं, प्लाज्मिड Vector का यूज इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि हमारी सेल के पास नेचुरली प्लाज्मिड नहीं होता है, तो our cell would not accept the plasmid, हमारी सेल प्लाज्मिड को एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो फिर क्या करेंगे? फिर हम करेंगे वायरसेस का इस्तेमाल करेंगे, और सबसे कॉमन वायरस जिनका उपयोग हम जो है हेल्दी जीन को जो है हमारी सेल तक पहुँचाने में करते हैं वो होते हैं Retrovirus के। Retrovirus बड़े खतरनाक वायरस होते हैं, उनके अंदर का जीनोम हम निकाल लेते हैं, उनके अंदर के जो जीन बीमारी पैदा करते हैं, जो वायरस को मल्टीप्लाई करवाते हैं, जो कैंसर भी, जो कैंसर भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। याद रखिए there are few viruses in retrovirus family. Retrovirus family के कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो कार्सिनोजेनिक भी होते हैं, कैंसर भी इंड्यूस कर सकते हैं कि और यही हमारे पास एक चा-, बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। यदि वायरस जो है वो कैंसर इंड्यूस कर सकता है, मतलब वायरस का जीनोम सेल के अंदर जाकर सेल के, सेल के जीनोम से जुड़ जाता है और सेल के जीनोम को मल्टीप्लाई करने के लिए प्रेरित करता है, और सेल का जीनोम बार-बार मल्टीप्लाई करता है, सेल एबनॉर्मल नंबर से बढ़ने लगती है, और वही तो कैंसर है।
मतलब Retrovirus के जीनोम में एक कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है कि वो मैं होस्ट के जीनोम से जाकर जुड़ सकता है और उसको मल्टीप्लाई करने के लिए प्रेरित कर सकता है। बस हमारे हाथ चाबी लग गया, हमको एक मालूम चला कि हाँ भाई कुछ ये दुश्मन जरूर है लेकिन इसमें भी कई योग्यताएं हैं इसके अंदर के, तो हमने Retrovirus को लिया, उसके अंदर के वो जीन जो, जो डेंजरस जीन थे, जो जीन जो है जो है कैंसर इंड्यूस कर रहे थे, वो जीन हमने हटा दिए के जो, आ, खतरनाक जीन थे, जो बीमारी पैदा करने वाले जीन थे, जो वायरस को मल्टीप्लाई करने वाले जीन थे, वो हटा दिए कि हमने क्या किया, उसकी बजाय जो है एक हेल्दी जीन जो हमको चाहिए था होस्ट सेल के अंदर इंट्रोड्यूस करने वाला, वो हेल्दी जीन डाला हमने। लेकिन हमने उस हेल्दी जीन के साथ में वायरस के जीनोम के वो हिस्से भी छोड़ दिए, जोड़ दिए उसमें, जो हिस्से मेन जीनोम, जो होस्ट के जीनोम से जुड़ने में हेल्प करते हैं। तो क्या फायदा होगा? फायदा ये होगा कि Retrovirus जब ह्यूमन सेल पर अटैक करेगा तो वो अपना जीनोम उसके अंदर डालेगा। लेकिन अब आपने चूंकि इसके जीनोम में छेड़ कर दिया, आपने आपने Retrovirus के जीनोम में केवल वो हिस्से छोड़े हैं जो मेन होस्ट के, होस्ट सेल के जीनोम से जुड़ने में हेल्प करते हैं, लेकिन उसके बाकी बीमारी पैदा करने वाले जीनोम को काट के आपने फेंक दिया है और आपने हेल्दी जीन जो आपको चाहिए, जो इंपॉर्टेंट जीन आप चाहते हैं, जिस एंजाइम का प्रोडक्शन आप करवाना चाहते हैं सेल के अंदर, जिसके कारण बीमारी हो रही थी, उस, उस बीमारी को क्योर करने वाला जीन आपने डाल दिया। ठीक है, अब वो जीन जाके जुड़ जाएगा, जब जुड़े अटैक करेगा, जुड़ जाएगा, तो Retrovirus ने अपना काम कर दिया। Vector ने सबसे सक्सेसफुली काम कर दिया, आपके मेन जीनोम का हिस्सा वो जो है वो हेल्दी जीन बन गया है, बात खत्म हो गई। अब जो है वो हेल्दी, अ, जीन काम करना शुरू करेगा और आपके बो-, वो एंजाइम बनने लगेगा जो बीमारी का इलाज है। तो Gene therapy का बेसिक फंडामेंटल यही है बेटा, क्लियर। चलिए तो देखो, हाँ इसी मैच को हम देख लेते हैं। देखिए ओरिजिनल वायरस, देखिए आप ओरिजिनल वायरस में हमने डिजीज कॉजिंग जीन को निकाल के बाहर कर दिया, तो क्या किया हमने, देखो ये कहां कौन सा था इसमें, ठीक है, ये मैंने कहा आपसे ये था डिजीज कॉजिंग जीन था कि हमने इस डिजीज कॉजिंग जीन को निकाल के बाहर कर दिया, इसे हमने बाहर कर दिया, ठीक है, तो दो हिस्से काट लिए और इसमें क्या डाल दिया हमने, ह्यूमन थेरेपेटिक जीन के जो इलाज करने वाला जीन था वो उसको इंट्रोड्यूस कर दिया। अब ये Retrovirus तैयार हो गया, ये now it we have like a vector carrier virus के रूप में काम करेगा। जब ये अटैक करेगा तो ह्यूमन थेरेपेटिक जीन को, जो मनुष्य की बीमारी को का इलाज करने वाला जीन है, उसको वो सेल के अंदर इंट्रोड्यूस कर देगा, ठीक है, क्लियर। अब Gene therapy का मतलब क्या, ठीक है, तो मैंने आपसे कहा gene therapy, if a person is born with hereditary disease can can a corrective therapy be taken for such a disease. तो यदि एक पर्सन, एक व्यक्ति को आ, में आ, अनुवांशिक बीमारी होती है तो क्या हम उसकी करेक्टिव थेरेपी कर सकते हैं? तो इसका आंसर है कि Gene therapy इसका, आ, इसका विकल्प है। Gene therapy की मदद से हम जो है अनुवांशिक बीमारी को ठीक कर सकते हैं। इसमें मैं एनसीईआरटी का लोगो लगाना भूल गया हूं, तो मैं यहाँ पे एनसीईआरटी लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे, ठीक है ना, ठीक है, समझ लो कि एनसीईआरटी का लोगो है, ठीक है, चलो है। चलिए अब क्या लिखा बेटा इसमें, हम नेक्स्ट बात करते हैं इसमें।
ठीक है, एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू के gene therapy is a collection of method that allow correction of a gene defect that has been diagnosed in a child और embryo. Here genes are inserted into a person cell and tissue to treat a disease. के करेक्शन ऑफ जेनेटिक डिफेक्ट इन्वॉल्व, तो हम कैसे करते हैं, मैंने आपसे कहा ना बेटा कि Gene therapy में हम क्या करते हैं, करेक्टेड जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं चाइल्ड में, एम्ब्रियो में के, ठीक। Correction of genetic defect involve delivery of normal gene into individual और embryo to take over the function, function of and compensate the non functional gene के। तो कुल मिला के हमारा पर्पस ये होता है कि जो नॉन फंक्शनल जीन है या जो फॉल्टी जीन है उसके काम को जो है वो हेल्दी जीन संभाल ले और बीमारी का इलाज कर दे वो, ठीक है, clear. The first clinical gene therapy was given in 1990 to a 4-year-old girl with adenosine deaminase deficiency. Very, very IMP 2019 NEET. अरे लिख लीजिए, मैं बोल रहा हूं आएगा मतलब आएगा, ठीक है। तो मैंने आपसे कहा कि Gene therapy का फर्स्ट क्लिनिकल केस कहां किसमें देखा गया हमने, हमने पहली बार Gene therapy का इस्तेमाल 1990 में, छोटी छोटी बातें बेटा, कई क्वेश्चन यहाँ पे। फ-, पहली बार Gene therapy का सक्सेसफुल उपयोग किया गया था 1990 में किया गया था। एक 4 साल की लड़की को जो है वो पहली बार Gene therapy दिया गया था और इस लड़की को जो बीमारी थी उस बीमारी का नाम था SCID, SCID severe combined immunodeficiency, severe combined immunodeficiency, ठीक है, SCID इस बीमारी का नाम था, ठीक है। तो हमने क्या देखा, हमने देखा ऐसे बेटा कि और इस ये बीमारी क्यों होती है, ये बीमारी एक एंजाइम की कमी से होती है। वो एंजाइम जो है वो से-, अ, जो है वो ह्यूमन बॉडी में नहीं बन पाता है, वो एंजाइम है एडेनोसिन डीएमिनेज के। और जब एडेनोसिन डीएमिनेज एंजाइम नहीं बनता है तो कुछ ऐसे टॉक्सिक केमिकल सेल के अंदर इकट्ठे होने लगते हैं जो, अ, जो सेल के लिए टॉक्सिक होते हैं। तो वैसी कंडीशन में जो सबसे अधिक अफेक्टेड जो सेल, जिन जो कोशिकाएं जो सेल सबसे अधिक अफेक्टेड होती है वो होती है टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट के। उसमें भी टी लिम्फोसाइट मोर अफेक्टेड होते हैं। तो कुल मिलाकर यह कि पूरा का पूरा इम्यून सिस्टम कोलैप्स कर जाता है। तो ऐसे व्यक्ति में जो है वो पूरा का पूरा इम्यून सिस्टम जो है काम करना बंद कर देता है, क्योंकि उसके अंदर एडेनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की Deficiency होती है और ये एंजाइम कुछ टॉक्सिक केमिकल को एलिमिनेट करने में हेल्प करता है। वो केमिकल सेल के अंदर इकट्ठा होने लगते हैं और सेल इससे डैमेज होने लगती है, ठीक है। और this enzyme is very crucial for the immune system to function के। और यदि ये एंजाइम नहीं होगा तो इम्यून सेल तो सर्वाइव कर ही नहीं पाएगी के। और ऐसा क्यों होता है, ऐसा मैंने आपसे कहा ना बेटा ये जीन में डिफेक्ट के कारण होता है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जीन कहां होता है, तो याद रखिए एनसीईआरटी में नहीं है पर बता देता हूं आपको मैं कि एडेनोसिन डीएमिनेज का जीन जो है वो क्रोमोसोम नंबर 20 पर होता है, क्रोमोसोम नंबर 20 पर पाया जाता है वो, ठीक है।
आप सोचिए, इस तस्वीर को बड़े ध्यान से देखिए और ये रियल फोटोग्राफ है, रियल तस्वीर है। आप देखिए कि एक डॉक्टर जो है अपनी पेशेंट से बात कर रहा है। पेशेंट को कहां रखा गया है? पेशेंट को एक प्लास्टिक के, के बैग के अंदर पैक किया गया है जिसमें कि बराबर ऑक्सीजन का सप्लाई है, प्यूरिफाइड एयर सप्लाई किया गया है, बाहर के वातावरण से एकदम दूर रखा गया है। ये बच्ची इतनी वीक है कि यदि इसको, ये, इसको यदि आपने प्लास्टिक के बैग से बाहर निकाल दिया तो इसको इन्फेक्शन लगेगा और बच्ची मर सकती है। तो उसकी जान बचाने के लिए डॉक्टर्स ने उसको जो है वो एक पूरी जिंदगी, एंड इस बच्ची की जब तक, जब तक इस बीमारी का इलाज नहीं खोजा गया था ना, तब तक पूरी जिंदगी बच्चों को इस प्लास्टिक के बैग के अंदर गुजारनी पड़ती थी। जस्ट इमेजिन, कमरा भी नहीं है बेटा, कमरा भी नहीं कि हम बोले कि कमरे में जिंदगी गुजारनी पड़ रही है। एक प्लास्टिक का बड़ा सा बैग है और उस बैग के अंदर जो है वो ऑक्सीजन सप्लाई है और उसमें जो है वो ऐसे हिस्से बने हुए हैं जहां से फूड प्रोवाइड कर देते हैं ताकि इन्फेक्शन बच्चे को तक ना पहुंचे उठ के। तो कुल मिला के किसी को बात भी करना है तो वो बात करने के लिए आप प्लास्टिक के बैग से आप समझ सकते हैं कि जो है वो किस प्रकार से बात करते होंगे लोग, किस प्रकार से कम्युनिकेट करते हैं। पूरा ने माँ अपने बच्चे को गले नहीं लगा सकती, माँ अपने बच्चे को गोद में नहीं रख सकती, क्योंकि बात यह कि माँ यदि बच्चे को गोद में लेगी तो माँ से बैक्टीरिया बच्चे के अंदर चले जाएंगे और बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि बच्चा इतना है उसको इम्यूनिटी जीरो है। कितना इम्यूनिटी? जीरो इम्यूनिटी के। ठीक, आप देख सकते हैं, देखिए जिंदगी कई बार कितना विकट समय दिखाती है। ये छोटी सी बच्ची जो है वो एक प्लास्टिक के बैग के अंदर बंद है और आप समझ सकते हैं कि ये जो तस्वीर है, ये तस्वीर सारी कहानी अपने आप कहती है कि मेडिकल साइंस ने क्या चमत्कार कर दिखाए हैं। यानी ऐसी जिंदगियां जो इस प्रकार से जो है जिनको गुजारने को मजबूर होना पड़ता था, उनका इलाज हम कर पा रहे हैं। Biotechnology जादू है, मिराकल है। आप समझिए, पहले के जमाने में सुनते थे कि एक परी है, परी के पास एक छड़ी होती है, उस छड़ी को टच करके वो जो चाहे वो कर सकती है। जादूगर के पास छड़ी होती है कि मेरे पास एप्पल का पेन है, ठीक है ना, छड़ी वड़ी नहीं, पर इससे मैं बहुत चमत्कार कर सकता हूँ, ठीक है, चलिए, और वो चमत्कार चल रहे हैं कि हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, NEET में फोड़ के आएंगे, वही तो चमत्कार है और क्या। ठीक, आप में से कई बच्चे बोल रहे थे सर बहुत दिन से आप जो है वो ऐसा लग रहा है कि आप दुखी है, सैड है, आप गुस्सा है। गुस्सा उस्सा नहीं हो क्या, देखो यार ऐसा है, इंसान तो मैं भी हूं ना, अच्छा भी लगता है, बुरा भी लगता है, कभी मूड अप भी होता है, कभी मूड डाउन भी होता है, ठीक है। लेकिन फाइनली कुछ कमांडोज मेरे जो है उन्होंने मुझे फ़ोन किया, उन्होंने मुझे बोला जो भी इंसिडेंट घटा उसके बाद के, तो मुझे कुल मिला के ऐसा लगा कि हम लोग सब फैमिली है तो होता है कई बार हमारे पापा भी घर में गुस्सा आता हो जाया करते थे कि मम्मी भी बात नहीं करती कई बार गुस्सा होकर के, ठीक है ना, तो फैमिली है हम लोग, सब चलता है, ठीक है। चलो अभी आ, मैं आपसे कह रहा था बेटा कि हमें क्यों, क्यों साइंस के बारे में सोचना चाहिए, क्यों हमें जो है अपनी मेहनत सही दिशा में करना चाहिए, क्योंकि हम देखो हम इस, इस तरह के मजबूर जीवन का हम के लिए हेल्प कर सकते हैं। तो छोटी सी बच्ची, क्या पता उसको कि उसकी गलती क्या है, मेरे को बता दो इस बच्ची की गलती क्या है, इसकी कोई गलती नहीं इसकी, के एक जीन में फॉल्ट है, उसके चलते इसकी पूरी जिंदगी प्लास्टिक के बैग पे गुजर रही है, ठीक है।
क्योंकि बीमारी का नाम है severe combined immuno deficiency SCID का ये किलर डिजीज होता है बेटा, और ये एक डिफेक्टिव जीन के कारण होता है जिसके कारण एंजाइम एडिनोसिन डीएमाइनेज नहीं बन पाता है। और तो ये ऐसा 25% केसेस में देखा गया कि दोनों, दोनों टी और बी सेल दोनों इम्यूनिटी काम नहीं कर रहे होते हैं, ठीक है। और बेसिकली इसमें टी लिम्फोसाइट जो है वो सीवियरली अफेक्टेड होता है। तो कुल मिलाकर बात यह कि इम्यून सिस्टम जो है एकदम जो है वो नाक के बराबर होता है या नेग्लिजिबल टाइप से काम करता है, जिससे बच्चे को सीवियर इन्फेक्शन लग सकते हैं, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया ये बीमारी का कारण क्या है, कौन सी बीमारी, SCID, severe combined immuno deficiency, ADA enzyme की कमी से होती है। क्या कारण इसका है? एक म्यूटेशन जो क्रोमोसोम नंबर 20 पर होता है। कहां होता है? क्रोमोसोम नंबर 20 पर होता है, जिसके कारण जो है जीन जो है वो एंजाइम एडेनोसिन डीएमिनेज को कोड नहीं कर पाता है, ठीक है। और इसलिए क्या होता है बेटा, इसलिए टॉक्सिक सब्सटेंस जो है वो डीऑक्सी एडेनोसिन सेल के अंदर इकट्ठा होने लगता है और ये टी और बी लिम्फोसाइट को डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। देखिए ध्यान से, Without this enzyme, the body is unable to break down a toxic substance. इस एंजाइम के बगैर बॉडी एक टॉक्सिक सब्सटेंस डीऑक्सी एडेनोसिन को वो, आ, ब्रेक डाउन नहीं कर पाती है। और ये टॉक्सिन जो होता है ये, आ, जो infection fighting immune cells T और बी लिम्फोसाइट को तेजी से डिस्ट्रॉय करता है। अब ये मत बोलना डीऑक्सी एडेनोसिन सर ये तो डीएनए का हिस्सा है। देखो बेटा, कोई भी केमिकल एक्स्ट्रा होगा they may, that may become toxic. यहाँ कोई भी केमिकल सेल में यूज के अलावा एक्स्ट्रा, यानी उसकी नॉर्मल यूटिलिटी के अलावा एक्स्ट्रा होगा तो वो टॉक्सिक हो सकता है, ठीक है ना, clear. SCID is a group of very, ये सब एनसीईआरटी से बाहर बात कर रहे हैं हम, ठीक है, very group of very rare and life threatening disease that are present at birth के the disease causes the child to have very little और no immune system, as result the child's body is unable to fight off infection. बच्चे की बॉडी इन्फेक्शन को फाइट नहीं कर पाती है, ठीक है, ठीक। देखिए इसमें नॉर्मल बॉडी में क्या होगा कि एडेनोसिन जो है उस पर एडीए काम करेगा, आइनोसिन में कन्वर्ट कर देगा और आइनोसिन केमिकल डीएनए सिंथेसिस में हेल्प करेगा, डीएनए के रिपेयर में हेल्प करेगा, प्रोटीन के प्रोडक्शन में हेल्प करेगा, सेल की सिग्नलिंग में, में, सिग्नलिंग में हेल्प करेगा। लेकिन जब ए-, जब एडीए एब्सेंट होता है, एडीए नहीं होता है, एडीए की डिफिशियंसी होती है, एडेनोसिन डीएमाइनेज की डिफिशियंसी होती है, तब एडेनोसिन जो है वो टॉक्सिक रूप से एक्यूमुलेट होने लगता है, ये, अ, आगे आइनोसिन में कन्वर्ट नहीं हो पाता है, इसका टॉक्सिक लेवल पर एक्यूमुलेशन होने लगता है, जिससे कि डीएनए का सिंथेसिस, उसका रिपेयर इनहिबिट हो जाता है, सेल की डेथ होने लगती है। एपोप्टोसिस का मतलब होता है programme death of cell. Apoptosis का मतलब होता है प्रोग्राम्ड डेथ ऑफ सेल, के कोशिका जो है वो मृत्यु के लिए अपने आप को तैयार कर लेती है, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं, एपोप्टोसिस कहते हैं। क्लियर। तो तरीका क्या है? तरीका यह है कि हम जो है वो एक हेल्दी जीन को इंट्रोड्यूस कर दें यहाँ पे। तो हम क्या देख रहे हैं बेटा, हमने कहा आपसे कि बैक्टीरिया, हमने जो है वो जीन लिया हमने, एडीए जीन लिया, जीन को हमने कई सारे कॉपी तैयार किए, फिर फाइनली इस जीन को हमने वायरस में इंट्रोड्यूस किया और वायरस का इन्फेक्शन हमने जो है वो लिम्फोसाइट सेल्स पे किया और ऐसी लिम्फोसाइट सेल्स को हमने बॉडी में इंट्रोड्यूस कर दिया, ठीक है, जिससे कि उन लिम्फोसाइट सेल्स के, के पास में नॉर्मल एंजाइम बनाने की कैपेबिलिटी होगी। वो लिम्फोसाइट सेल जब तक सर्वाइव करेंगी तब तक जो है व्यक्ति को एडीए मिलता रहेगा। तो बक-, तो यदि आप जो है बच्चे के जन्म के बाद इस थेरेपी का यूज करते हैं तो आपको कुछ एक निश्चित टाइम के बाद बार-बार ये थेरेपी देनी पड़ती है, Gene therapy, ठीक है। और यदि आप एम्ब्रियोनिक लेवल पे कर रहे हैं तो आपको केवल एक ही बार जीन इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए ये एनसीईआरटी की बात करते हैं यहाँ पे हम, है ना। In some children ADA deficiency can be cured by bone marrow transplantation. कुछ बच्चों में एडीए Deficiency को ट्रीट करने के लिए हम बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन करते हैं, ठीक है। In others it can be treated by enzyme replacement therapy. कुछ बच्चों को हम बाहर से एंजाइम को इंजेक्ट करते हैं बॉडी के अंदर ताकि वो एंजाइम प्रेजेंट रहेगा तो जो, तो इम्यून सिस्टम जो है वो बना रहे, ताकि वो टॉक्सिक एक्यूमुलेशन ना हो पाए एडेनोसिन का, ठीक है, ठीक है। In which functional ADA is given to the patient by injection के। तो देखो अभी तक हमारे पास दो तरीके, एक तो है कि हम बोन मेरो प्लांट बच्चे में बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन कर दें और बोन मेरो के जो ट्रांसप्लांट करेंगे हेल्दी बोन मेरो ट्रांसप्लांट करेंगे जिसके अंदर एडीए का हेल्दी जीन प्रेजेंट होगा। दूसरा हम एंजाइम थेरेपी यूज करेंगे। लेकिन दोनों, अ, दोनों अप्रोच में प्रॉब्लम ये है कि बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन कई बार जो है हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल नहीं हो पाता है और एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी में आपको पूरी जिंदगी एंजाइम का इंजेक्शन देना पड़ेगा बच्चे को, ठीक है। तो कंप्लीटली क्यूरेटिव मेथड कोई भी नहीं है इसमें से के। अब इसके बाद जो है हम क्या करते हैं, कंप्लीटली क्यूरेटिव मेथड के रूप में हम Gene therapy का हम जो है वो यूज करते हैं, ठीक है। ये एनसीईआरटी है लगा दिया मैंने, ठीक है ना, समझ आ रहे लोगों इसको। मैंने आपसे कहा first step towards gene therapy, lymphocyte from the blood of the patient are grown in a culture outside the body. यानी Gene therapy के फर्स्ट स्टेप के दौरान क्या करते हैं हम, सबसे पहले हम जो है वो लिम्फोसाइट्स को निकालते हैं, हम बॉडी से के लिम्फोसाइट्स को निकाल के अलग करते हैं जो है वो किसकी बॉडी से, यानी पेशेंट के ब्लड, यानी पेशेंट किस कहां से निकालते हैं, पेशेंट के ब्लड से लिम्फोसाइट को निकाल कर अलग करते हैं और फिर उन लिम्फोसाइट को क्या करते हैं हम, उनको हम जो है वो Retrovirus की हेल्प से इन्फेक्ट कराते हैं। ऐसा Retrovirus जिसके पास में फंक्शनल एडीए जीन प्रेजेंट होता है, जिसके पास में ऐसा, आ, कॉपी डीएनए होता है जो फंक्शनल एडीए होता है, उसको वो ऐसे Retrovirus को हम यूज करते हैं लिम्फोसाइट पर। लिम्फोसाइट को ये वायरस इन्फेक्ट करेगा और लिम्फोसाइट के अंदर क्या होगा, वो जीन, हेल्दी जीन पहुंच जाएगा। ठीक है, अब इन सेल को क्या करते हैं हम, पेशेंट की बॉडी में रिटर्न करते हैं, इन सेल्स को, इन कोशिकाओं को दोबारा डाल देते हैं। अब चूंकि ये सेल्स कोई इमोर्टल सेल तो है नहीं है, ये तो कोशिकाएं हैं, एक, एक टाइम पीरियड के बाद ये लिम्फोसाइट सेल्स खत्म हो जाएंगे इसके, तो इसलिए पेशेंट को बार-बार पीरियोडिक इन्फ्यूजन करना पड़ता है, बार-बार हमें ये थेरेपी को रिपीट करना पड़ता है। से फॉर एग्जांपल कि हमने कहा कि इस महीने हमने इसको Gene therapy किया, हमने लिम्फोसाइट इंट्रोड्यूस किया, 45 डेज में सारे लिम्फोसाइट वेनिश कर जाएंगे, तो 45 दिन के बाद फिर से एक कोर्स करना पड़ेगा, 2 महीने के बाद करना पड़ेगा, whatever is duration, exact duration मुझे नहीं मालूम है, लेकिन जो है वो एक नियमित अंतराल के बाद इस थेरेपी को बार-बार रिपीट करना पड़ेगा, ठीक है।
ठीक। और ऐसे लिम्फोसाइट क्या होंगे, ये जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट होंगे, क्योंकि आपने क्या किया, पेशेंट की बॉडी से लिम्फोसाइट को निकाला, Retrovirus से इन्फेक्ट किया, और वो Retrovirus था उसके पास में आपका हेल्दी, ADA जीन प्रेजेंट, ADA के लिए हेल्दी जीन प्रेजेंट था, उसने उसको लिम्फोसाइट में जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया, फिर लिम्फोसाइट को अपने बॉडी, पेशेंट की बॉडी में री इंट्रोड्यूस कर दिया, यही किया ना आपने, ठीक है। अब यदि हम जीन को आइसोलेट करें बोन मेरो सेल से, हेल्दी जीन को हम यदि हेल्दी जीन को बोन मेरो सेल से हम आइसोलेट करें और इसको हम जो है अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में या जाइगोट में इंट्रोड्यूस कर दें या अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस कर दें, तो ये परमानेंट क्योर होता है। तो वैज्ञानिक कहते हैं कि एक बार हमें फैमिली हिस्ट्री मालूम चल जाए तो हम परमानेंट क्योर कर सकते हैं। तो बच्चे के अंदर हम जो है वो थेरेपी को, जीन को हम पहले से इंट्रोड्यूस कर देंगे तो समस्या खत्म हो जाएगी, ना तो आपको बार बार इंजेक्शन देना पड़ेगा आपको, ना बाद में बोन मेरो ट्रांसप्लांटेशन करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये तो बात की हमने एनसीईआरटी अकॉर्डिंग। क्या Gene therapy के, के, ओके, के, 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 के टाइप्स होते हैं? यस, Gene therapy के दो टाइप होते हैं इनके। There are two types of gene therapy के। Gene therapy के हमें दो प्रकार देखने मिलते हैं, एक होता है जर्मलाइन Gene therapy, एक होता है सोमैटिक सेल Gene therapy के। देखिए बेटा, अब बड़ी अच्छी बात है कि वैज्ञानिक कहते हैं कि क्यों ना हम ऐसा करें कि हम जो है वो व्यक्ति के जेनेटिक मेकअप का पता, आज तो हमारे पास डीएनए के पूरे टेस्टिंग अवेलेबल है, हम पूरे क्रोमोसोम की मैपिंग कर सकते हैं, एक व्यक्ति अपने डी, अपने जीनोम की जानकारी निकाल सकता है डेटाबेस सेट के, तो आज ऐसे कई टेस्ट अवेलेबल है के। तो वैज्ञानिक कहते हैं कि हम पता लगा लें पहले कि भैया देखो, मैं ह्यूमन स्पर्म और ह्यूमन ओवम जो दो कपल है, हस्बैंड वाइफ जो कपल है, उनके यदि बच्चा प्लान कर रहे हैं तो उनके स्पर्म और उनके ओवम के अंदर जो जेनेटिक सेटअप है, जो जीन्स है, वो किस तरह के जीन्स है। यदि किसी में यदि ओवम के अंदर या, या स्पर्म के अंदर कोई फॉल्ट है, कोई जेनेटिक फॉल्ट है, तो वो हम स्पर्म और ओवम के अंदर जो है वो हेल्दी जीन इंट्रोड्यूस कर दें और फिर उसको हम जो है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करा दें, उसको हम लेबोरेटरी में उनको फर्टिलाइज करा दें और फिर फीटस को माँ में इंप्लांट कर दें हमके, तो सम-, सारी समस्या खत्म, किसी को मालूम भी नहीं चलेगा, बीमारी भी ठीक हो गई आपको के। ना तो आपने एम्ब्रियो में जीन इंट्रोड्यूस किया, आपने कुछ नहीं करना पड़ा, आपने क्या किया, इतना किया, आपने स्पर्म के अंदर या ओवम के अंदर आपने हेल्दी जीन इंट्रोड्यूस कर दिया और लेबोरेटरी में फर्टिलाइज करा के आपने एम्ब्रियो को फीट, फीमेल बॉडी के अंदर इंप्लांट कर दिया, ठीक है, बेहतर तरीका है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि दुनिया के कई सारे देश, देशों में, कई सारे कंट्रीज में जो है इसको अनइथिकल मानते हैं, कई सारे रिलीजन कहते हैं कि इस प्रकार से बच्चे का जन्म होना मतलब गॉड की इच्छा के अगेंस्ट है ये, तो उसको लेजिटिमेट नहीं मानते हैं, वैध नहीं मानते हैं। आज भी टेस्ट ट्यूब बेबी को लेके बड़े कंट्रोवर्सी कई, कई अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग नियम बने हुए हैं के। तो हालाँकि हम उन सब चीजों को डिटेल में नहीं जाएँगे, पर इतना हम जानते हैं कि विज्ञान की दृष्टिकोण अलग है और एक समाज का और एक धार्मिक दृष्टिकोण अलग होता है कई मत, कई पर्टिकुलर मैटर में। के यहाँ पे क्या लिखा है, germline gene therapy. In the in the case of germline gene therapy, germ cells क्या होती है बेटा, स्पर्म और एग होते हैं, are modified by the introduction of functional gene. इनके अंदर हम फंक्शनल जीन को इंट्रोड्यूस कर देते हैं, मॉडिफाई करते हैं, which are orderly integrated into their genome, के जो उनके उनके जीनोम में जाकर जुड़ जाते हैं।
Therefore the change due to therapy would be heritable. अब चूंकि वो गैमेट के अंदर आपने जीन डाल दिया है, गैमेट तो फ्यूज करेगा, तो ये परिवर्तन आपका अगली पीढ़ी में पहुंच जाएगा के, ठीक है, would be passed on the later generation. This new approach theoretically, ये जो नई अप्रोच है ये हाईली इफेक्टिव अप्रोच है और ये जेनेटिक डिसऑर्डर को परमानेंटली क्योर कर सकती है। एंड सोचिए आपकी जितने अनुवांशिक विकार यदि हमने ये मेथड इस्तेमाल करना शुरू कर दिया तो कोई अनुवांशिक बीमारी बचेगी नहीं, क्योंकि हम उसको वही स्पर्म के ओवम के लेवल पे हम उसको ट्रीट कर डालेंगे। लेकिन कई सारे ऐसे न्याय न्यायिक प्रक्रियाएं होती हैं, मैनेज जुरिडिक्शंस होते हैं जहां पर इस प्रकार के एप्लीकेशन को जो है वो प्रोहिबिट किया जाता है और कई सारे टेक्निकल और इथिकल रीजन इसके चलते जो है वो वैज्ञानिक इस मेथड को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं। ठीक है, अब सोमेटिक Gene therapy की बात करते हैं कि ये सोमेटिक सेल Gene therapy का मतलब क्या होता है। तो देखो बेटा, सोमेटिक सेल Gene therapy का सिंपल सा मतलब ये होता है कि जो थेरेपेटिक जीन है, जो हेल्दी जीन है, उसको हम पेशेंट की सोमेटिक सेल में इंट्रोड्यूस करते हैं। देखो जो एम्ब्रियोनिक सेल है वो सोमेटिक सेल है, जाइगोट एक सोमेटिक सेल है के, लेकिन गैमेट जर्म सेल होती है के, तो यहाँ गैमेट में इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं हम, जाइगोट में, एम्ब्रियो में या बोन मेरो के अंदर हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं हमके। तो यहां पर हम सोमेटिक सेल के अंदर जो है हेल्दी जीन को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं और ऐसे इस, इससे क्या होता है, इससे आप जनरेशन, देखो सोमेटिक सेल में परिवर्तन करोगे तो जनरेशन आफ्टर जनरेशन परिवर्तन नहीं होगा के। गैमेट में कर दिया आपने तो बच्चे के अंदर वो गैमेट जब फ्यूज करेगा, जाइगोट बनेगा वो गैमेट से, फिर वो, तो वो अगली पीढ़ी तक पहुंच जाएगा। तो यहां पर एक इंडिविजुअल को ट्रीट कर रहे हो आप, यानी जब सोमेटिक सेल Gene therapy करते हैं तो एक व्यक्ति को आप ट्रीट करते हैं, लेकिन जब आप जो है जर्म सेल Gene therapy करते हैं तब आप पूरी जनरेशन को ट्रीट कर डालते हैं एक बार इलाज करके। ठीक है, क्या लिखा है, any modification and effect will be restricted to the individual patient only and will not inherited by the patient's offspring. ये अगली पीढ़ी में ये नहीं जा पाते हैं। तो ये बात की हमने Gene therapy के बारे में कि Gene therapy क्या होता है। तो हम एक बात समझ गए, हम एक बात समझ गए कि विज्ञान में ऐसे कई सारी संभावनाएं हैं और Biotechnology एक हमारे लिए आशा या उम्मीद लेके आया है कि हम ऐसी बीमारियां जिनका इलाज नहीं है, जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए, अब एल्बिनिज्म की बात करें हम, उसमें भी क्या हो रहा है, जेनेटिक फॉल्ट है के हमने कहा कि भाई डबल रेसिव कंडीशन प्रेजेंट है, मेलानिन पिगमेंट नहीं बन पा रहा है। जाने कितने हजारों लाखों लोग हैं जो एल्बिनिज्म का शिकार हैं के। तो कई बीमारियां ऐसी है जैसे हमने कहा मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है के, लॉट्स ऑफ डिजीज जहां पर एक जीन फॉल्टी है, इसके चलते व्यक्ति को पूरी जिंदगी वैसी गुजारनी पड़ रही है के। तो क्यों ना हम उस जीन को ठीक कर दें हम के, ऐसी बीमारियों का हम इलाज क्यों नहीं कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। और आने वाले, आपको कह देता हूं कि आने वाला पचास साल सौ साल जो है वहां पर DNA will play very important role in the treatment. क्या हम देख रहे हैं डायबिटीज का ट्रीटमेंट और जो है ओबेसिटी का ट्रीटमेंट, तमाम बीमारियों का ट्रीटमेंट जो है वो काफी हद तक जो है वो डीएनए के ऊपर जो है बेस्ड होने लगा है। धीमे धीमे हम पेशेंट का जेनेटिक प्रोफाइलिंग कराते हैं, डीएनए पता करते हैं उसका, उसके ये भी मालूम चलता है कि देर आर 200 300 कुल मिला के दो तीन सौ दवाएं होती है जो कॉमनली इस्तेमाल की जाती है, तो वो हर दवा का पेशेंट पे क्या असर पड़ेगा वो भी डीएनए पर लिखा होता है। कि तो अब हम जो है वो डीएनए के लेवल पर पहुंच चुके हैं। और मैं कहता हूं आपसे कि कुछ दिनों, कुछ, कुछ सा, सालों के बाद या कुछ दशकों के बाद जो है, जैसे बीमारी हम कहते हैं कि डायबिटीज में ये प्रॉब्लम, इंसुलिन नहीं बन पा रहा है, अरे वो जीन इंट्रोड्यूस कर देंगे, वो आपके पेंक्रियाज में जो डॉक्टर जाएगा और अंदर इंट्रोड्यूस कर देगा, बात ही खत्म हो गया, एक ग्रुप ऑफ सेल अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया, वो इंसुलिन का प्रोडक्शन करता रहेगा। ठीक है, चमत्कार है। और ये क्योंकि देखिए आज जो हम बातें कर रहे हैं ये आज के सौ साल पहले के डॉक्टर नहीं बोलते थे कि आज के सौ साल बाद क्या होगा वो भी हम नहीं जानते कि केवल हम संभावनाओं को देख सकते हैं यहाँ पे के। तो Gene therapy एक चमत्कार से कम नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे मॉलिक्यूलर प्रोब के ऊपर कि मॉलिक्यूलर प्रोब क्या होते हैं, के क्या होते हैं मॉलिक्यूलर प्रोब के। ये देखो ये तस्वीर हम देख रहे हैं, ये Gene therapy की तस्वीर को हम शो कर रहे हैं यहाँ पे के। तो नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे मॉलिक्यूलर प्रोब के ऊपर कि क्या हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने आपसे पहले भी कहा था Biotechnology में शुरू की काफी कुछ समझने का, इसलिए कई बार लेक्चर थोड़ा सा जो है वो छोटे ड्यूरेशन का भी हो सकता है, जिसमें कि हम एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे। तो आज हमने देखा Gene therapy के। तो बेटा पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, लगातार अपने मनोबल को ऊंचा रखिए, ठीक है। तारीख, दिन, तारीख, इतने दिन बचे उतने दिन बचे, ये सब नहीं सोचना है हमको, केवल पढ़, आज का दिन हमारा बेहतर इस्तेमाल होना चाहिए। और आज हमें खूब सारे क्वेश्चन लगाने, हमें डीपीएस सॉल्व करने हैं, पुराने ऑफ जो ऑनलाइन टेस्ट हो चुके हैं उनको रिवाइज भी करना है, पुराने डीपीएस को भी रिवाइज करना है, ये सब सोच के चला कीजिए के। और आपने दिन का हर सेकंड हर मिनट इस्तेमाल कीजिए, अच्छा होगा। ऑल द बेस्ट। तो आज के दोनों पार्ट करने के बाद हमें बहुत कुछ सीखने मिला बेटा, और इस पर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो अगली बार मैं आपका, आपका जो नेक्स्ट लेक्चर आपको असाइन करूंगा उसके पहले हम इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस को भी देखेंगे, ठीक है। और हाँ प्लीज एक बार रिवाइज कर लीजिएगा आरएनए इंटरफेरेंस वाले हिस्से को, ठीक है, वो भी बड़ा जरूरी हिस्सा है, ठीक है। और please don't forget to read performance enhancement sheet और डीपीएस को रेगुलरली सॉल्व कीजिए, ठीक है बेटा। तो चलिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, ऑल द बेस्ट।
Hi. To become an official commando of Biomentors, join us at www.biomentors.online. Here you can solve daily practice papers, an online test. You can download performance enhancement sheets. You can track your progress. You can interact with other fellow commandos. Join us and prepare yourself. It's a commando training for your success. Download Biomentors online app from Google Play Store.